हूँ कि सुंदरकांड का पाठ सभी को करना चाहिए। सुंदरकांड जो कि तुलसीदास जी द्वारा रचित श्री रामचरितमानस का एक अध्याय है, जिसमें hanumanji की सफलता का वर्णन किया गया है। सुंदरकांड एकमात्र ऐसा अध्याय जो श्री राम के भक्त हनुमान की विजय का अध्याय है और सुंदरकांड के पाठ से मनुष्य को मानसिक शक्ति प्राप्त होती है, किसी भी कार्य को पूर्ण करने के लिए आत्मविश्वास बनता है और hanumanji को प्रसन्न करने का सबसे खूबसूरत उपाय माना जाता है सुंदरकांड। जिस भी व्यक्ति के जीवन में अगर परेशानियां ज़्यादा हो, कोई काम नहीं बन पा रहा हो, आत्मविश्वास में कमी हो, कोई भी समस्या हो, सुंदरकांड के पाठ को सुनने मात्र से, पढ़ने मात्र से तुरंत शुभ फलों की प्राप्ति होने लग जाती है। मानसिक शांति मिलती है, घर से हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा दूर होने लगती है और सुंदरकांड पाठ स्वयं में अद्भुत शक्ति रखने वाला पाठ है। जो भी जातक नियमित रूप से इसका पाठ करता है वह hanumanji की कृपा से ऊपरी बाधाओं से पीड़ित रोगी तक को ठीक करने में सक्षम होने लगता है। तो चलिए आज शुरू करते हैं सुंदरकांड का पाठ। सभी लोग जो पढ़ना चाहते हैं साथ में, वो साथ में अपनी किताब ला सकते हैं या ऐसे ही सुन सकते हैं। सबसे पहले hanumanji का ध्यान करेंगे। श्री रामचरितमानस पंचम सोपान सुंदरकांड। श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी बल्लभो विजयते। शांतम शाश्वतम प्रमेय मनघम निर्वाण शांति प्रदम ब्रह्मा शंभु फणींद्र सेव्य मनीषम वेदांत वेद्यम विभुम रामाख्वयम जगदीश्वरम सुरगुरुम माया मनुष्यम हरिम वंदेहम करुणाकर रघुवरम भूपाल चूड़ामणिम। संस्कृत में नहीं पाठ करूंगी, आप सभी के लिए हिंदी में करूंगी ताकि सभी लोग शांति से इसे सुन पाएं, समझ पाएं और hanumanji से कनेक्ट कर पाएं। शांतम शाश्वतम प्रमेय मनघम, इसका अर्थ क्या हुआ? शांत, सनातन, अप्रमेय, प्रमाणों से परे, निष्पाप, मोक्ष रूप, परम शांति देने वाले, ब्रह्मा, शंभु और शेष जी से निरंतर सेवित, वेदांत के द्वारा जानने योग्य, सर्वव्यापक, देवताओं में सबसे बड़े, माया से मनुष्य रूप में दिखने वाले, समस्त पापों को हरने वाले, करुणा की खान, रघुकुल में श्रेष्ठ तथा राजाओं के शिरोमणि राम कहलाने जगदीश्वर की मैं वंदना करता हूँ। नाना स्पृहा रघुपते हृदय स्मृति सत्यम वदामि च भवान खिलांतरात्मा भक्तिम प्रयच्छ रघुपुंगव निर्भराम में कामादिदोष रहितम कुरु मानसंचम च। हे रघुनाथ जी, मैं सत्य कहता हूँ और फिर आप सबके अंतरात्मा ही हैं, ये सब जानते हैं कि मेरे हृदय में दूसरी कोई इच्छा नहीं है। हे रघुकुल श्रेष्ठ, मुझे अपनी निर्भरा पूर्ण भक्ति दीजिए और मेरे मन को काम आदि दोषों से रहित कीजिए। अतुलित बलधामम हेम शैलाभदेहम दनुजवन कृशानुम ज्ञानिनामग्रगण्यम सकल गुण निधानम वानरामधीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। अतुल बल के धाम, सोने के पर्वत सुमेरु के समान कांति युक्त शरीर वाले, दैत्य रूपी वन को ध्वंस करने वाले, इसके लिए अग्नि रूप ज्ञानिनों में अग्रगण्य, संपूर्ण गुणों के निधान, वानरों के स्वामी श्री रघुनाथ जी के प्रिय भक्त पवन पुत्र श्री hanumanji को मैं प्रणाम करता हूँ। जाम्बवान जामवंत के वचन सुहाए, सुनी हनुमंत हृदय अति बाए, तब लगी मोही परख्यो तुम भाई, सही दुख कंद मूल फलकाई, जब लगी आवो सीता ही देखी, होई काजु मोहि हरस विशेषी। यह कही नाई सबिन कौ माता, चलेउ हरषि ही धरि रघुनाता। जामवान के सुंदर वचन सुनकर hanumanji के हृदय को बहुत ही भाए। वे बोले, हे भाई, तुम लोग दुख सहकर कंद मूल फल खाकर तब तक मेरी राह देखना जब तक मैं सीता जी को देखकर लौट ना आऊं। काम अवश्य होगा क्योंकि मुझे बहुत ही हर्ष हो रहा है। यह कहकर और सबको मस्तक नवाकर तथा हृदय में श्री रघुनाथ जी को धारण करके hanumanji हर्षित होकर चले। सिंधु तीर एक भूधर सुंदर, कौतिक कूदी चढ़े ताऊ पर, बार बार रघुवीर संहारी, तर के पवन तनय बल भारी, जेहि गिरी चरण देई हनुमंता, चलो सुगा पाताल तुरंता। जिमि अमोघ रघुपति करबाना, ए भांति चले हनुमाना। समुद्र के तीर पर एक सुंदर पर्वत था। hanumanji खेल से ही अनायास कूदकर उसके ऊपर जा चढ़े और बार-बार श्री रघुवीर जी का स्मरण करके अत्यंत बलवान hanumanji उस पर से बड़े वेग से उछले। जिस पर्वत पर hanumanji पैर रखकर चले, जिस पर से वे उछले, वह तुरंत ही पाताल में धंस गया। और जैसे श्री रघुनाथ जी का अमोघ बाण चलता है, उसी तरह श्री hanumanji चले। जल निधि रघुपति दूत बेचारी, तै मैनाक हो ही श्रमहारी, हनुमान ते ही परसा कर, पुनि पुनि किन्न प्रणाम, राम काज की ने बिनु, मोहि कहाँ विश्राम, सियावर रामचंद्र की जय। समुद्र ने उन्हें श्री रघुनाथ जी का दूत समझकर मैनाक पर्वत से कहा कि हे मैनाक, तू इनकी थकावट दूर करने वाला हो, अर्थात अपने ऊपर इन्हें विश्राम दे। hanumanji ने उसे हाथ से छू दिया, फिर प्रणाम करके कहा, भाई श्री रामचंद्र जी का काम किए बिना मुझे विश्राम कहाँ। जात पवन सुत देवन देखा, जाने कह बल बुद्धि विशेषा। सुरसा नामहीन के माता, पटे न आई कहीं तही बाता। आज सुरन मोहि दीन्हा पारा, सुनत बचन कह पवन कुमारा। राम काज करि फिरी में आओ, सीता कई सुधि प्रभु ही सुनाओ। देवताओं ने पवन पुत्र hanumanji को जाते हुए देखा। उनकी विशेष बल बुद्धि को जानने के लिए परीक्षार्थ उन्होंने सुरसा नामक सर्पों की माता को भेजा। उसने आकर hanumanji से कहा, आज देवताओं ने मुझे भोजन दिया है, आज सुरन मोहि दीना हारा। यह वचन सुनकर पवन कुमार hanumanji कहते हैं, श्री राम जी का कार्य करके मैं लौट आऊं और सीता जी की खबर प्रभु को सुना दूं। तब तब बैद बदन पैठो आई, सत्य कहूं मोहि जान दे माई, कवन हूँ जतन देहि नहीं जाना, ग्रसिसी न मोहि कहूँ हनुमाना। तब मैं आकर तुम्हारे मुख में घुस जाऊंगा, तुम मुझे खा लेना। हे माता, मैं सत्य कहता हूँ, अभी मुझे जाने दो। जब किसी भी उपाय से उसने जाने नहीं दिया, तब hanumanji ने कहा तो फिर मुझे खा ले। जोजन भरी तेहि बदनु पसारा, कपितनु किन्ह दुगुन विस्तारा। सोरह जोजन मुख तहि ठई हूँ, तुरत पवन सुत बत्तीस भय हूँ। जस जस सुरसा बदनु बढ़ावा, तासु दून कपि रूप दिखावा। सत जोजन तहि आनन कीना, अति लघु रूप पवन सुत लीना। उसने योजन भर चार कोस में मुख को फैलाया, तब hanumanji ने अपना शरीर को उससे दूना बढ़ा लिया। उसने सोलह जोजन का मुख किया, hanumanji ने तुरंत ही बत्तीस जोजन का खुद को बना लिया। और जैसे जैसे सुरसा का मुख का विस्तार बढ़ाती थी, hanumanji उसका दूना रूप दिखलाते थे। उसने सौ जोजन चार सौ कोस का मुख किया, तब hanumanji ने बहुत ही छोटा रूप धारण कर लिया। और बदन पैठी पुनि बाहर आवा, मागा विदा ताही सिरुनावा, मोई सुरन जही लागी पठावा, बुद्धि बल मरमू तोर में पावा। और वे उसके मुख में घुसकर तुरंत फिर बाहर निकल आए और उसे सिर नवाकर विदा मांगने लगे। उसने कहा, मैंने तुम्हारी बुद्धि बल का भेद पा लिया है, जिसके लिए देवताओं ने मुझे भेजा था। राम काजु सब करी हूँ, तुम बल बुद्धि निधान। आशीष दे गई सो हर्ष चले हनुमान, सियावर रामचंद्र की जय। तुम श्री रामचंद्र जी का सब कार्य करोगे, क्योंकि तुम बल बुद्धि के भंडार हो। यह आशीर्वाद देकर वह चली गई। तब hanumanji हर्षित होकर चले। निशिचर एक सिंधु महर है, करी माया नभु के खग गही। जीव जंतु जे गगन उड़ाही, जल बिलो की तिन्ह के परिछाही। गही छाक सक सो न उड़ाई, ए विधि सदा गगन चर खाई। सोई छल हनुमान कह कीना, तास कपट कपि तुरत ही चीना। समुद्र में एक राक्षसी रहती थी। वह माया करके आकाश में उड़ते हुए पक्षियों को पकड़ लेती थी और आकाश में जो जीव जंतु उड़ा करते थे वह जल में उनकी परछाई देखकर उस परछाई को पकड़ लेती थी, जिससे वे उड़ नहीं सकते थे और जल में गिर पड़ते थे। इस प्रकार वह सदा आकाश में उड़ने वाले जीवों को खाया करती थी। उसने वही छल hanumanji से भी किया और hanumanji ने तुरंत ही उसका कपट पहचान लिया। ताही मारी मारुत सुतबीरा, बारिधि पार गयउ मति धीरा। तहाँ जाई देखी मन शोभा, गुंजत चंचरिक मधु लोभा। नाना तरु फल फूल सुहाए, खग मृग बिंद देखी मन भाए। सैल विशाल देखी एक आगे, तापर धाई चढ़ो भय त्यागे। पवन पुत्र धीर बुद्धि वीर श्री hanumanji उसको मारकर समुद्र के पार गए। वहां जाकर उन्होंने वन की शोभा देखी।
मधु पुष्प रस के लोभ से भौरे गुंजार कर रहे थे। अनेक प्रकार के वृक्ष फल फूल से सुशोभित थे, नाना तरु फल फूल सुहाए और पक्षी और पशुओं के समूह को देखकर तो वे मन में बहुत ही प्रसन्न हुए। सामने एक विशाल पर्वत देखकर hanumanji भय त्याग कर उस पर दौड़ कर जाकर चढ़े। उमा न कछु कपि के अधिकाई, प्रभु प्रताप जो काल ही खाई, गिरी पर चढ़ी लंका ते ही देखी, कहीं न जायति दुर्ग विशेषी। शिव जी कहते हैं, हे उमा, इसमें वानर हनुमान की कुछ भी बड़ाई नहीं है, यह प्रभु का प्रताप है जो काल को भी खा जाता है। पर्वत पर चढ़कर उन्होंने लंका देखी, बहुत ही बड़ा किला, कुछ कहा नहीं जाता। अति उत्तंग जल निधि चहु पासा, कनक कोट कर परम प्रकाशा, कनक कोट विचित्र मणिकृत सुंदराया, तना घना चहु हट्ट सहट्ट सुबट्ट विधि चारु पुर बहु विधि बना। गजबाजी खच्चर निकर पदचर रथ बरूथनि को गने, बहुरूप निशिचर जूथ अतिबल सेन बरनत नहीं बने, बन बाग उपवन बाटिका सर कूप बापी सोहि। नर नाग सुर गंधर्व कन्या रूप मुनि मन मोहि, कहु माल देह विशाल सैन समान अतिबल गरजही, नाना अखारन भीरही, बहु बहुविधि एक एक न तरजही। करी जतन भट कोटिन बिकटतन नगर चहु दिसि रच्छही। कहूँ महिष मानुष धेनु खर अज खल निसाचर बच्चही, एहि लागी तुलसीदास इनकी कथा कछु एक है कहीं, रघुवीर सर तीरथ शरीर त्याग गति पै ही सही। वह अत्यंत ऊंचा था, उसके चारों ओर समुद्र ही समुद्र है और सोने के परकोटे यानी चार दीवारी का परम प्रकाश हो रहा है। विचित्र मणियों से जड़ा हुआ सोने का परकोटा है, उसके अंदर बहुत से सुंदर सुंदर घर हैं, चौराहे, बाजार, सुंदर मार्ग, गलियां हैं, सुंदर नगर बहुत प्रकार से सजा हुआ है। हाथी हो, घोड़े हो, खच्चरों का समूह हो, पैदल और रथों के समूह को कौन गिन सकता है। अनेक रूपों के राक्षसों के दल हैं, उनकी अत्यंत बलवती सेना वर्णन करते नहीं बनती। वन, बाग, उपवन, बगीचे, फुलवाड़ी, तालाब, कुएं, बावलिया सभी सुशोभित हैं। मनुष्य हो, नाग हो, देवता हो, गंधर्व की कन्याएं हो, अपने सौंदर्य से मुनियों के भी मनों को मोह लेती है। कहीं पर्वत के समान विशाल शरीर वाले बड़े ही बलवान मल्ल यानी पहलवान गरज रहे हैं। वे अनेकों अखाड़ों में बहुत प्रकार से भिड़ते हैं, एक दूसरे को ललकारते हैं और भयंकर शरीर वाले करोड़ों योद्धा यत्न करके बड़ी सावधानी से नगर की चारों दिशाओं में सब ओर से रखवाली करते हैं। कहीं दुष्ट राक्षस भैंसों, मनुष्यों, गायों, गधों और बकरों को खा रहे हैं। एहि लागी तुलसीदास इनकी कथा कछु एक है कहीं।
तुलसीदास जी ने इनकी कथा इसलिए कुछ थोड़ी सी कही है कि ये निश्चय ही श्री रामचंद्र जी के बाण रूपी तीर्थ में शरीरों को त्याग कर परम गति को पावेंगे। बोलिए श्री रामचंद्र जी महाराज की जय। पुर रखवारे देखी बहु कपि मन किन्न विचार, अति लघु रूप धरौ निसी नगर करो पैसार। नगर के बहुसंख्यक रखवालों को देखकर hanumanji ने मन में विचार किया कि अत्यंत छोटा रूप धरूं और रात के समय नगर में प्रवेश करूं। मसक समान रूप कपि धरी, लंक ही चले सुमरे नरहरि। नाम लंकनी एक निसीचरी, सो कह चले सी मोहि निंदरी। जाने ही नहीं मरमू सठ मोरा, मोर आहार जहाँ लगी चोरा। मुठिका एक महाकपि हनी, रुधिर बमत धरनी ढनमनी। hanumanji मच्छर के समान छोटा सा रूप धारण कर नर रूप से लीला करने वाले भगवान श्री रामचंद्र जी का स्मरण कर लंका को चले। लंका के द्वार पर लंकनी नाम की एक राक्षसी रहती थी। वह बोली, मेरा निरादर करके मुझसे बिना पूछे कहाँ चला जा रहा है तू? हे मूर्ख, तूने मेरे भेद को नहीं जाना। जहां तक जितने चोर हैं वे सब मेरा आहार हैं। महाकपि hanumanji ने उसे एक घूंसा मारा। मुठी का एक महाकपि हनी, रुधिर बमत धरनी ढनमनी, जिससे वह खून की उल्टी करती हुई पृथ्वी पर लुढ़क पड़ी। पुनि संभारी उठी सो लंका, जोरी पानी कर विनय ससंका। जब रावण ही ब्रह्मा वर दीना, चलत बिरंचि कहाँ मोहि चीना। वह लंकिनी फिर अपने आप को संभाल कर उठी और डर के मारे हाथ जोड़कर विनती करने लगी। वह बोली, रावण को जब ब्रह्मा जी ने वर दिया था तब चलते समय उन्होंने मुझे राक्षसों के विनाश की यह पहचान बता दी थी। बिकल हो सिते कपि के मारे, तब जाने सुनि सिचर संघारे। तात मोर अति पुण्य बहुता, देखूं नयन राम कर दूता। जब तू बंदर के मारने से व्याकुल हो जाए, जब तू राक्षसों का संहार हुआ, जान लेना हे तात मेरे बड़े पुण्य हैं जो मैं श्री रामचंद्र जी के दूत आपको अपने नेत्रों से देख पाई। तात स्वर्ग अपवर्ग सुख धरे तुला एक अंग, तुल न सकता ही सकल मिले जो सुख लव सत्संग। हे तात, स्वर्ग और मोक्ष के सब सुखों को तराजू के एक पलड़े में रखा जाए तो भी वे सब मिलकर दूसरे पलड़े पर रखे हुए उस सुख के बराबर नहीं हो सकते जो क्षण मात्र के सत्संग से होता है। प्रभु सी नगर कीजे सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। गरल सुधा रिपु करही मिताई, गोपद सिंधु अनल सितलाई। अयोध्यापुरी के राजा श्री रघुनाथ जी को हृदय में रखे हुए नगर में प्रवेश करके सब काम कीजिए, उसके लिए विष अमृत हो जाता है, शत्रु मित्रता करने लगते हैं, समुद्र गाय के खुर के बराबर हो जाता है, अग्नि में शीतलता आ जाती है। गरुड़ सुमेरु रेणु समताही, राम कृपा करि चितवा जाही। अति लघु रूप धरेउ हनुमाना, पैठा नगर सुमेरे भगवाना। और हे गरुड़ जी, सुमेरु पर्वत उसके लिए रज के समान हो जाता है, जिसे श्री रामचंद्र जी ने एक बार कृपा करके देख लिया। तब hanumanji ने बहुत ही छोटा रूप धारण किया और भगवान का स्मरण कर नगर में प्रवेश करिए। बोलिए श्री रामचंद्र जी महाराज की जय।
मंदिर मंदिर प्रति करी सोधा, जेके देखे जहते अगणित जोधा। गयऊँ दसानन मंदिर माही, अति विचित्र कही जात सुनाही। शयन किए देखा कपिते ही, मंदिर महू न दीख विदेही। भवन एक पुनि दीख सुहावा, हरि मंदिर तह भिन्न बनावा। उन्होंने एक एक प्रत्येक महल की खोज की, जहां तहां असंख्य योद्धा देखे। फिर वे रावण के महल में गए। वह अत्यंत विचित्र था, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। hanumanji ने उस रावण को शयन किए देखा, परंतु महल में जानकी जी नहीं दिखाई दी। फिर एक सुंदर महल दिखाई दिया, वहां उसमें भगवान का एक अलग मंदिर बना हुआ था। रामायुध अंकित गृह शोभा बरनी न जाए। नव तुलसी का वृंद तह देखी हर्ष कपिराय। सियावर रामचंद्र की जय। वह महल श्री राम जी के आयुध धनुष बाण के चिन्हों से अंकित था। उसकी शोभा वर्णन नहीं की जा सकती। वहां नवीन नवीन तुलसी के वृक्ष समूहों को देखकर कपिराज श्री hanumanji हर्षित हुए। लंका निशिचर निकर निवासा, यहाँ कहाँ सज्जन कर बासा। मन महु तरक करे कपिलागा, ते ही समय विभीषण जागा। लंका तो राक्षसों के समूह का निवास स्थान है, यहाँ सज्जन साधु पुरुष का निवास कहाँ। hanumanji मन में इस प्रकार तर्क करने लगे और उसी समय विभीषण जी जागे। राम राम ते ही सुमिरन कीना, हृदय हर्ष कपि सज्जन चीना। एहि सन हटि कर हूँ पहचानी, साधु ते होई न कारज हानि। उन्होंने यानी विभीषण जी ने राम नाम का स्मरण किया। hanumanji ने उन्हें सज्जन जाना और हृदय में हर्षित हुए और विचार किया, इनसे हट करके अपनी ओर से ही परिचय करूंगा, क्योंकि साधु से कार्य की हानि नहीं होती, प्रत्युत लाभ ही होता है। विप्र रूप धरि बचन सुनाए, सुनत विभीषण उठी तह आए। करी प्रणाम पूछी कुसलाई, विप्र कहूँ निज कथा बुझाई। की तुम हरि दासन मह कोई, मोरे हृदय प्रीति अति होई। की तुम राम दीन अनुरागी, आए हूँ मोहि करन बड़भागी। ब्राह्मण का रूप धरकर hanumanji ने उन्हें वचन सुनाए, पुकारा। सुनते ही विभीषण जी उठकर वहां आए, प्रणाम करके कुशलता पूछी और कहा, हे ब्राह्मण देव, अपनी कथा समझाकर कहिए, क्या आप हरि भक्तों में से कोई हैं? क्योंकि आपको देखकर मेरे हृदय में अत्यंत प्रेम उमड़ रहा है। क्या आप दीनों से प्रेम करने वाले स्वयं श्री राम जी हैं, जो मुझे बड़भागी बनाने, घर बैठे दर्शन देकर कृतार्थ करने आए हैं? तब हनुमंत कही सब राम कथा निज नाम। सुनत जुगल तन पुलक मन, मगन सुमिर गुण ग्राम। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। तब hanumanji ने श्री रामचंद्र जी की सारी कथा कहकर अपना नाम बताया। सुनते ही दोनों के शरीर पुलकित हो गए, रोंगटे खड़े हो गए और श्री राम जी के गुण समूहों का स्मरण कर दोनों के मन प्रेम और आनंद में मग्न हो गए।
सुनहु पवन सुत रहनी हमारी, जिमि दस निन्न महु जीव बिचारी। तात कबहु मोहि जानिया नाथा, करही कृपा भानुकुल नाथा। तामस तनु कुछ साधन नाही, प्रीति न पद सरोज मन माही। अब मोहि भा हरोस भरोस हनुमंता, बिनु हरि कृपा मिलही नहीं संता। विभीषण जी ने कहा, हे पवन पुत्र, मेरी रहनी सुनो। मैं यहाँ वैसे ही रहता हूँ जैसे दांतों के बीच में बेचारी जीभ। हे तात, मुझे अनाथ जानकर सूर्यकुल के नाथ श्री रामचंद्र जी क्या कभी मुझ पर कृपा करेंगे? मेरे तामसी शरीर होने से साधन तो कुछ बनता नहीं और ना मैं मन में श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों में प्रेम ही है, परंतु हे हनुमान, अब मुझे विश्वास हो गया है कि श्री राम जी की मुझ पर कृपा है, क्योंकि हरि की कृपा के बिना संत नहीं मिलते। जौ रघुबीर अनुग्रह कीना, तो तुम मोहि दरस हटि दीना। सुनहु विभीषण प्रभु के रीति, करही सदा सेवक पर प्रीति। कहूँ कवन में परम कुलीना, कपि चंचल सब ही विधिहीना। प्रात ले जो नाम हमारा, तेही दिन ताही न मिले हारा। जब श्री रघुवीर जी ने कृपा की है, तभी तो आपने मुझे हट करके अपनी ओर से दर्शन दिए हैं। तब hanumanji ने कहा, हे विभीषण जी सुनिए, प्रभु की यही रीति है कि वे सेवक पर सदा ही प्रेम किया करते हैं। भला कहिए मैं ही कौन सा बड़ा कुलीन हूँ, चंचल वानर हूँ और सब प्रकार से नीच हूँ। प्रातः काल जो हम लोग बंदरों का नाम ले ले तो उस दिन उसे भोजन ना मिले। असमय अधम सखा सुनु मोहु पर रघुवीर, किन्हीं कृपा सुमिरे गुण भरे बिलोचन नीर, सियावर रामचंद्र की जय। हे सखा सुनिए, मैं ऐसा अधम हूँ, पर श्री रामचंद्र जी ने तो मुझ पर भी कृपा की है। भगवान के गुणों का स्मरण करके hanumanji के दोनों नेत्रों में प्रेम अश्रुओं का जल भर आया। जानत हूँ अस स्वामी बिसारी, फिर हित काहे ना होए दुखारी। एही विधि कहत राम गुण ग्रामा, पावा अनिर्बाच्य विश्रामा। पुनि सब कथा विभीषण कही, जेहि विधि जनक सुतात रही। तब हनुमंत कहा सुनु भ्राता, देख चहूँ जानकी माता। जो जानते हुए भी ऐसे स्वामी श्री रघुनाथ जी को भुलाकर विषयों के पीछे भटकते फिरते हैं, वे दुखी क्यों ना हो। इस प्रकार श्री राम जी के गुण समूहों को कहते हुए उन्होंने अनिर्वचनीय शांति प्राप्त की। और फिर विभीषण जी ने कहा, श्री जानकी जी जिस प्रकार वहां लंका में रहती है वह सब कथा कही। तब hanumanji ने कहा, हे भाई सुनो, मैं जानकी माता को देखना चाहता हूँ। जुगुत विभीषण सकल सुनाई, चले पवन सुत विदा कराई। करी सोई रूप गयो पुनि तहवा, बन अशोक सीता रह जवा। और विभीषण जी ने माता के दर्शनों की सब युक्तियां उन्हें चुपचाप सुनाई। तब hanumanji विदा लेकर चले और फिर वहीं पहले का मसक सरीखा रूप धारण कर वहां गए, जहां अशोक वन में, वन के जिस भाग में सीता जी रहते थे। देखी मनहि महु किन्न प्रणामा, बैठहि बीती जात निसि जामा। क्रिस्तनु सीस जटा एक बेनी, जपति हृदय रघुपति गुण श्रेणी।
और सीता जी को देखकर hanumanji ने उन्हें मन में प्रणाम किया। उन्हें बैठे ही बैठे रात्रि के चारों प्रहर बीत गए, शरीर दुबला हो गया, सिर पर जटाओं की एक वेणी लट है, हृदय में श्री रघुनाथ जी के गुण समूह का जप स्मरण करती रहती हैं। निज पद नयन दिए मन राम पद कमल लीन, परम दुखी भा पवन सुत देखी जानकी दीन। सियावर रामचंद्र जी की जय। श्री जानकी जी के नेत्रों को अपने चरणों में लगाए हुए हैं, नीचे की ओर देख रही हैं और मन श्री राम जी के चरण कमलों में लीन है। जानकी जी को दीन दुखी देखकर पवन पुत्र hanumanji बहुत ही दुखी हुए। तरु पल्लव महु रहा लुकाई, करे विचार करऊं का भाई। तेही अवसर रावनु तह आवा, संग नारी बहु किए बनावा, बहु विधि खल सीताऊं समझावा। सामदान भय भेद दिखावा, कह रावण सुन सुमुख सयानी, मंदोदरी आदि सब रानी, तव अनुचरी करो पन मोरा, एक बार बिलोक मम ओरा। तृण धरि ओट कहति बेदेही, सुमिरी अवधपत अवधपति परम स्नेही। hanumanji वृक्ष के पत्तों में छिपे रहे और विचार करने लगे, हे भाई अब क्या करूं, इनका दुख दूर कैसे करूं। उसी समय बहुत सी स्त्रियों के साथ लिए सज धज कर रावण वहां आया और उस दुष्ट ने सीता जी को बहुत प्रकार से समझाया, साम दान भय भेद दिखाया। रावण ने कहा, हे सुमुखी, हे सयानी सुनो, मंदोदरी आदि सब रानियों को मैं तुम्हारी दासी बना दूंगा, ये मेरा प्रण है, तुम सिर्फ एक बार मेरी ओर देखो तो सही। अपने परम स्नेही कोसलाधीश श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके जानकी जी तिनके की आड़ में पर्दा करने लगी और सुनु दस मुख खद्योत प्रकाशा, कबहू की नलनी करई विकासा, असमन सुमुझ कहते जानकी खल सुदी नहीं रघुवीर बान की। सठ सुने हरिया नहीं मोही, अधम निलज्ज लाज नहीं तोई। हे दशमुख सुन, जुगनू के प्रकाश से कभी कमलिनी खिल सकती है। जानकी जी फिर कहती हैं, तू अपने लिए भी ऐसा ही मन में समझ ले। रे दुष्ट, तुझे श्री रघुवीर के बाण की खबर नहीं है। रे पापी, तू मुझे सूने में हर लाया है। रे अधम निर्लज्ज, तुझे लज्जा नहीं आती। आपहु सुनि खद्योत समराह महु भानु समान, परुष बचन सुनि काढ़ी असी, बोला आती किसियान। सियावर रामचंद्र जी की जय। अपने को जुगनू के समान और रामचंद्र जी को सूर्य के समान सुनकर और सीता जी के कठोर वचनों को सुनकर रावण तलवार निकाला, बड़े गुस्से में आकर बोला, सीता ते मम कृत अपमाना, कटहु तव सिर कठिन कृपाना, नाही ते सपदी मामु मन बानी, सुमुखी होत न त जीवन हानि। श्याम सरोज दाम सम सुंदर, प्रभु भुज करि कर सम दसकंदर, सो भुज कंठ की तव असी घोरा, सुनु सठ अस प्रवाण पन मोरा। सीता तूने मेरा अपमान किया है, मैं तेरा सिर इस कठोर कृपाण से काट डालूंगा, नहीं तो जल्दी मेरी बात मान ले हे सुमुखी, नहीं तो जीवन से तुझे हाथ धोना पड़ेगा।
तब सीता मैया कहती है, हे दशग्रीव, प्रभु की भुजा जो श्याम कमल की माला के समान सुंदर और हाथी की सूंड के समान पुष्ट और विशाल है, या तो वह भुजा ही मेरे कंठ में पड़ेगी या तेरी भयानक तलवार ही। रे शठ, सुन, यही मेरा सच्चा प्रण है। चंद्रहास हरु मम परितापम, रघुपति बिरह अनल संजातम, शीतल निशित बिहसी बरधारा, कह सीता हरु मम दुख भारा, सुनत बचन पुनि मारन धावा, मैं तन्या कही नीति बुझावा, कहे सी सकल निसी चरण बुलाई, सीतहु बहुविधि त्रासहु जाई। सीता जी कहती है, हे चंद्रहास तलवार, श्री रघुनाथ जी के विरह की अग्नि से उत्पन्न मेरी बड़ी भारी जलन को तू हर ले। हे तलवार, तू शीतल तीव्र और श्रेष्ठ धारा बहाती है, तेरी धारा ठंडी और तेज है, तू मेरे दुख के बोझ को हर ले। सीता जी के ये दुखी वचन सुनते ही रावण मारने दौड़ा। तब मैं दानव की पुत्री मंदोदरी ने नीति कहकर उसे समझाया। तब रावण ने सब राक्षसियों को बुलाकर कहा कि जाकर सीता को बहुत प्रकार से भय दिखलाओ, मास दिवस महु कहा न माना तो मैं मारे भी काढ़ी कृपाना, यदि महीने भर में ये कहा न माने तो मैं इसे तलवार निकाल कर मार डालूंगा। भवन गयो दसकंदर, यहाँ पिशाचनी वृंद, सीता ही त्रास दिखावै धरे रूप बहुमंद। यो कहकर रावण तो घर चला गया। यहाँ राक्षसियों के समूह ने बुरी तरह से सीता मैया को घेर लिया और बहुत से बुरे रूप धरकर सीता जी को भय दिखाने लगे। त्रिजटा नाम राक्षसी एका, रामचरण रति निपुण विवेका, सबनो बोली सुनाई सी सपना, सीत ही से करऊं हित अपना, सपने बानर लंका जारी, जातु धान सेना सब मारी, खर आरूढ़ नगन दसी सीसा, मुंडित सिर खंडित भुज बीसा, एहि विधि सो दक्षिण दिशि जाई, लंका मनहु विभीषण पाई, नगर फिरो रघुबीर दुहाई, तब प्रभु सीता बोली पठाई। एक उनमें से एक त्रिजटा नाम की राक्षसी थी। उसने श्री रामचंद्र जी के चरणों में बड़ी प्रीति रख रखा था और वह विवेक ज्ञान में निपुण थी। उसने सबों को बुलाकर अपना स्वप्न सुनाया और कहा, सीता जी की सेवा करके अपना कल्याण कर लो। स्वप्न में मैंने देखा कि एक बंदर ने लंका जला दी है, राक्षसों की सारी सेना मार डाली गई है, रावण नंगा है और गधे पर सवार है और उसके सिर मुंडे हुए हैं, बीसों भुजाएं कटी हुई है। खर आरूढ़ नगन दसीसा, मुंडित सिर खंडित भुज बीसा, एही विधि सो दक्षिण दिशा जाई। इस प्रकार से वह दक्षिण यमर यमपुरी को दिशा को जा रहा है और मानो लंका विभीषण ने पाई है। नगर में श्री रामचंद्र जी की दुहाई फिर गई। तब प्रभु ने सीता जी को बुला भेजा। यह सपना में कहूँ पुकारी, होई सत्य गए दिनचारी, तासु बचन सुनी ते सब डरी, जनक सुता के चरने ने पड़ी।
मैं पुकार कर निश्चय के साथ कहती हूँ, यह स्वप्न सिर्फ कुछ ही दिनों में, सिर्फ चार दिनों में सत्य होकर रहेगा। और उसके वचन सुनकर वे सब राक्षसियां डर गई और जानकी जी के चरणों पर गिर पड़ी। जह तक गई सकल तब सीता कर मन सोच, मास दिवस बीते मोही मारहि निश्चर पोच। तब इसके बाद वे सब जहाँ तहाँ चली गई और सीता जी मन में सोच करने लगी कि एक महीना बीत जाने पर यह नीच राक्षस रावण मुझे मार डालेगा। त्रिजटा सन बोली कर जोरी, मातु विपति संगनी तैमोरी, तजो देह करु बेगा उपाई, दूसह बिरह अब नहीं सही जाई। सीता जी हाथ जोड़कर त्रिजटा से बोली, हे माता, तू मेरी विपत्ति की संगनी है, जल्दी ऐसा कोई उपाय कर जिससे मैं यह शरीर छोड़ सकूं। विरह असह्य हो चुला चला है, अब ये सहा नहीं जाता। आनी काठ रचु चिता बनाई, मातु अनल पुनि देह लगाई, सत्य करह मम प्रीति सयानी, सुने को श्रवण शूल संबानी। काठ लगाकर चिता बनाकर सजा दे, हे माता, फिर उसमें आग लगा दे। हे सयानी, तू मेरी प्रीति को सत्य कर दे। रावण की शूल के समान दुख देने वाली वाणी कानों से कौन सुने। सुनत बचन पद गही समझाई सी, प्रभु प्रताप बल सुजव सुनाई सी, निसी न अनल मिल सुनु सुकुमारी, अस कहीं सोज निज भवन सिधारी। कह सीता विधि भा प्रतिकूला, मिले ही न पावक मिटही न सूला, देखियत प्रकट गगन अंगारा, अवनी न आवत एक अवतारा। सीता जी के वचन सुनकर त्रिजटा ने चरण पकड़कर उन्हें समझाया, प्रभु का प्रताप बताया, बल और सुयश सुनाया। उसने कहा, हे सुकुमारी सुनो, रात्रि के समय आग नहीं मिलेगी। ऐसा कहकर वह अपने घर चली गई और सीता जी मन ही मन कहने लगी, हे विधाता क्या करूं, विपरीत हो गया सब, न आग मिलेगी न पीड़ा मिटेगी। आकाश में अंगारे प्रकट दिखाई दे रहे हैं, पर पृथ्वी पर क्यों एक भी तारा नहीं आता। पावक मय शशि स्त्रवत न आगी, मानहु मोहि जानी हत बागी। सुनहि विनय मम बिटप अशोका, सत्य नाम करु हरि मम शोका। चंद्रमा अग्निमय है, किंतु वह भी मानो मुझ हतभागिनी को जानकर आग नहीं भरसाता। हे अशोक के वृक्ष, मेरी विनती सुन, मेरा शोक हर ले और अपना अशोक नाम सत्य कर ले। नूतन किसले अनल समाना, देही अग्नि जन करही निधाना। देखी परम बिरहाकुल सीता, सोचन कपहि कलप संबीता। तेरे नए नए कोमल पत्ते अग्नि के समान है, मुझे अग्नि दे दे। विरह रोग का अंत मत कर, अर्थात विरह रोग को बढ़ाकर सीमा तक न पहुंचाता। और इस प्रकार से सीता जी को विरह से परम व्याकुल देखकर क्षण भर hanumanji का कल्प के समान बीता। कपि करी हृदय विचार दिनी, मुद्रिका डारी तब। जनु अशोक अंगार दिन हर्षि उठी कर गयो। तब hanumanji ने हृदय में विचार कर सीता जी के सामने अंगूठी डाल दी, मानो अशोक ने अंगारा दे दिया। यह समझकर सीता जी ने हर्षित होकर उठकर उसे हाथों में ले लिया और तब देखी मुद्रिका मनोहर, राम नाम अंकित अति सुंदर, चकित चितव मुदिरा पहचानी, हर्ष विषाद हृदय अकुलानी। जीति को सकई अजय रघुराई, माया ते असी रची नहीं जाई, सीता मन विचार कर नाना, मधुर वचन तब बोले हनुमाना। तब hanumanji, तब उन्होंने राम नाम से अंकित अत्यंत सुंदर और मनोहर अंगूठी देखी और अंगूठी को पहचान कर सीता जी आश्चर्यचकित होकर उसे देखने लगी और हर्ष तथा विषाद से हृदय में अकुला उठी। वे सोचने लगी, श्री रघुनाथ जी तो सर्वथा अजेय हैं, उन्हें कौन जीत सकता है? और माया से ऐसी माया के उपादान से सर्वथा रहित दिव्य चिन्मय अंगूठी बनाई नहीं जा सकती। सीता जी मन में अनेक प्रकार से विचार कर रही थी। उसी समय hanumanji मधुर वचन बोले, रामचंद्र गुण बरने लागा, सुन तही सीतई कर दुख बागा, लागी सुने श्रवण मन लाई, आध हिते सब कथा सुनाई। और वे श्री रामचंद्र जी का गुणों का वर्णन करने लगे, जिनके सुनते ही सीता जी का दुख भाग गया। वे कान और मन लगाकर उन्हें सुनने लगी। hanumanji ने आदि से लेकर अंत तक सारी कथा कह सुनाई, शरणामृत जेहि कथा सुनाई, कहीं सो प्रकट होती किन भाई। तब हनुमंत निकट चली गए हूँ, फिर बैठी मन विस्मय भई हूँ। सीता जी बोली, जिसने कानों के लिए अमृत रूप यह सुंदर कथा कही है, वह कौन है भाई, प्रकट क्यों नहीं होते? तब hanumanji आए, सामने आए, पास चले गए। उन्हें देखकर सीता जी फिर कर मुख फेर कर बैठ गई। उनके मन में आश्चर्य हुआ। रामदूत में मातु जानकी, सत्य कहूँ सत्य सपत करुणा निधान की। यह मुद्रिका मातु में आनी, दीनी राम तुम कह सहिदानी, नर बानर ही संग कहूँ कैसे, कही कथा बई संगति जैसे। hanumanji कहते हैं, हे माता जानकी, मैं श्री राम जी का दूत हूँ, करुणा निधान की सच्ची शपथ लेता हूँ। हे माता, यह अंगूठी मैं ही लाया हूँ। श्री रामचंद्र जी ने मुझे आपके लिए यह निशानी दी है। सीता जी ने पूछा, नर और बानर का संग कहो कैसे हुआ? तब hanumanji जैसे संग हुआ था वह सब कथा कही। कपि के बचन सब प्रेम सुनी, उपजा मन विश्वास, जाना मन क्रम बचन यह, कृपा सिंधु कर दास सियावर रामचंद्र की जय। hanumanji के प्रेम युक्त वचन सुनकर सीता जी के मन में विश्वास उत्पन्न हुआ। उन्होंने जान लिया कि यह मन, वचन और कर्म से कृपा सागर श्री रघुनाथ जी का ही दास है। हरिजन जानि प्रीति अति गाड़ी, सजल नयन पुलकावली बाड़ी, बूढ़त बिरह जलधि हनुमाना, भयहु तात मो कहूँ जल जाना।
और अब कहूँ कुशल जाऊं बलिहारी, अनुज सहित सुख भवन करारी, कोमल चित कृपाल रघुराई, कपि के ही हेतु धरी निठुराई। भगवान का जन जानकर अत्यंत गाढ़ी प्रीति हो गई। नेत्रों से आंसुओं की धारा बहने लगी, प्रेम अश्रुओं का जल भर आया और शरीर अत्यंत पुलकित हो गया। सीता मैया ने कहा, हे तात हनुमान, विरह सागर में डूबती हुई मुझको तुम जहाज हुए, मैं बलिहारी जाती हूँ। अब छोटे भाई लक्ष्मण जी सहित खर के शत्रु सुखधाम प्रभु का कुशल मंगल कहो। श्री रघुनाथ जी तो कोमल हृदय हैं, कृपालु हैं, फिर हे हनुमान उन्होंने किस कारण यह निष्ठुरता धारण कर ली है। सहज बानी सेवक सुखदायक, कबहु सुरति करत रघुनायत, कबहु नयन मम शीतल ताता, होई निरख श्याम मृदुगाता, बचनु न आव नयन भरे बारी, अह नात हो निपट बिसारी, देखी परम बिरहाकुल सीता, बोला कपि मृदु वचन विनीता। सेवक को सुख देना उनका स्वाभाविक बाण है। वे श्री रघुनाथ जी क्या कभी मेरी याद नहीं करते? हे तात, क्या कभी उनको कोमल सांवले अंगों को देखकर मेरे नेत्र शीतल होंगे? मुख से वचन नहीं निकलता, नेत्रों में विरह के आंसू के जल भर आए हैं। बड़े दुख से वे बोली, हाँ नाथ, आपने मुझे बिल्कुल भुला दिया। सीता जी को विरह से परम व्याकुल देखकर hanumanji कोमल और विनीत वचन बोले, मातु कुशल प्रभु अनुज समेता, तव दुख दुखी सकृपा निकेता, जनि जननी मानहु जिय ऊना, तुम ते प्रेम राम के दूना। हे माता, सुंदर कृपा के धाम प्रभु भाई लक्ष्मण जी के सहित शरीर से कुशल हैं, परंतु आपके दुख से दुखी हैं। हे माता, मन में ग्लानि न मानिए, मन छोटा करके दुख न कीजिए। श्री रामचंद्र जी के हृदय में आपसे दुगुना प्रेम है। रघुपति कर संदेश सब सुनु जननी धरि धीर, अस कही कपि गदगद भयु, बरे बिलोचन नीर, सियावर रामचंद्र की जय। हे माता, अब धीरज धरकर श्री रघुनाथ जी का संदेश सुनिए। ऐसा कहकर hanumanji प्रेम से गदगद हो गए और उनके नेत्रों में प्रेम अश्रुओं का जल भर आया। कहूँ राम वियोग तब सीता, मोह कहूँ सकल भय विपरीता। नव तरु किसलय मनहु कृसानु, काल निसा सम निसि ससि भानु, कुबलय विपिन कुंत बन सरिसा, बारिद तपत तेल जनु बरिसा, जे हित रहे करत ते पीरा, उरग श्वास सम त्रिविध समीरा। hanumanji बोले, श्री रामचंद्र जी ने कहा है कि हे सीते, तुम्हारे वियोग में मेरे लिए सभी पदार्थ प्रतिकूल हो गए हैं। वृक्षों के नए नए कोमल पत्ते मानो अग्नि के समान, रात्रि काल रात्रि के समान, चंद्रमा सूर्य के समान और कमलों के वन भालों के वन के समान हो गए हैं। मेघ मानो खौलता हुआ तेल बरसाते हैं। जो हित करने वाले थे वे ही अब पीड़ा देने लगे हैं। त्रिविध शीतल मंद सुगंध वायु सांप के श्वास के समान जहरीली और गर्म हो गई है।
कहूँ ते कछु दुख घट होई, काहि कहो यह जान न कोई। तत्व प्रेम कर मम अरु तोरा, जानत प्रिय एक मनु मोरा। सो मनु सदा रहत तोहि पाही, जानु प्रीति रस एत न माही। प्रभु संदेशु सुनत बैदेही, मगन प्रेम तन सुधि नहीं तेही। मन का दुख कह डालने से भी कुछ घट जाता है, पर कहूँ किससे, यह दुख कोई नहीं जानता। हे प्रिय, मेरे और तेरे अंदर के प्रेम का तत्व रहस्य एक मेरा ही मन जानता है और वह मन सदा तेरे ही पास रहता है। बस मेरे प्रेम का सार इतने में ही समझ ले। प्रभु का संदेश सुनते ही जानकी जी प्रेम में मग्न हो गई और उनके शरीर की सुध उन्हें न रही। कह कपि हृदय धरि धरु माता, सुमिर राम सेवक सुखदाता। उर आनहु रघुपति प्रभुताई, सुनि मम बचन तजहु कदराई। hanumanji ने कहा, हे माता, हृदय में धैर्य धारण करो और सेवक को सुख देने वाले श्री रामचंद्र जी का स्मरण करो। श्री रघुनाथ जी की प्रभुता को हृदय में लाओ और मेरे वचन सुनकर कायरता छोड़ दो। निशिचर निकर पतंग सम, रघुपति बान कृसानु। जननी हृदय धीर धरु, जरे निशाचर जानु से आबर रामचंद्र की जय। राक्षसों के समूह पतंगों के समान और श्री रघुनाथ जी के बाण अग्नि के समान हैं। हे माता, हृदय में धैर्य धारण करो, राक्षसों को जला ही समझो। जो रघुवीर होती सुधि पाई, करते नहीं बिलंबु रघुराई। राम बाण रवि उए जानकी, तम बरूथ नहीं कहूँ जाति धान की। अब मातु मैं जाऊं लवाई, प्रभु आए सु नहीं राम दुहाई। कछुक दिवस जननी धरु धीरा, कपिन सहित आई रघुबीरा। श्री रामचंद्र जी ने यदि खबर पाई होती तो वे विलंब ना करते। हे जानकी जी, राम बाण रूपी सूर्य के उदय होने पर राक्षसों की सेना रूपी अंधकार कहाँ रह सकती है। अब मातु मैं जाऊं लवाई, प्रभु आए सुनहि राम दुहाई। हे माता, मैं आपको अभी यहाँ से लिवा जाऊं, पर श्री रामचंद्र जी की शपथ है, मुझे प्रभु उनकी आज्ञा नहीं है। अतः हे माता, कुछ दिन और धीरज धरो, श्री रामचंद्र जी वानरों सहित यहाँ आवेंगे। निशिचर मारी तो ही ले जाही, तेहु पुर नारद दी जसु गए हैं। हे सुत कपि सब तुम ही समाना, जातु धान अति बट बलवाना। मोरे हृदय परम संदेहा, सुनी कपि प्रकट किन्न निज देहा। कनक भूधरा करा शरीरा, समर भयंकर अति बलवीरा। और राक्षसों को मारकर आपको ले जाएंगे। नारद आदि ऋषि मुनि तीनों लोकों से उनका यश गावेंगे। सीता जी ने कहा, हे पुत्र, सब बानर तुम्हारे ही समान हैं, नन्हे नन्हे से होंगे। राक्षस तो बड़े बलवान योद्धा हैं और अतः मेरे हृदय में बड़ा भारी संदेह होता है कि तुम जैसे बंदर राक्षसों को कैसे जीतेंगे। यह सुनकर hanumanji ने अपना शरीर प्रकट किया। सुनी कपि प्रकट किन्न निज देहा।
सोने के पर्वत सुमेरु के आकार का अत्यंत विशाल शरीर था, जो युद्ध में शत्रुओं के हृदय में भय उत्पन्न करने वाला अत्यंत बलवान और वीर था। सीता मन भरोस तब भयउ पुनि लघु रूप पवन सुत लयउ। तब उसे देखकर सीता जी के मन में विश्वास हुआ और hanumanji ने फिर से छोटा रूप धारण कर लिया। सुनु माता साखा मृग नहीं बल बुद्धि विशाल, प्रभु प्रताप ते गरुड़ ही खाई परम लघु बाल। सियावर रामचंद्र की जय। हे माता सुनो, वानरों में बहुत बल बुद्धि नहीं होती, परंतु प्रभु के प्रताप से बहुत छोटा सर्प भी गरुड़ को खा सकता है, अत्यंत निर्बल भी महान बलवान को मार सकता है। मन संतोष सुनत कपिबानी, भगति प्रताप तेज बलसानी, आशीष दीनी राम प्रिय जाना, हो हुतात बलशील निधाना। भक्ति प्रताप तेज और बल से सनी हुई hanumanji की वाणी सुनकर सीता जी के मन में संतोष हुआ। उन्होंने श्री रामचंद्र जी के प्रिय जानकर hanumanji को आशीर्वाद दिया, हे तात, तुम बल और शील के निधान हो जाओ, अजर अमर गुण निधि सुत होहु, करहु बहु रघुनाथ चोहु, करहु कृपा प्रभु अस सुनि काना, निर्भर प्रेम मगन हनुमाना। हे पुत्र, तुम अजर बुढ़ापे से रहित अमर और गुणों के खजाने हो जाओ। श्री रघुनाथ जी तुम पर बहुत कृपा करें, प्रभु कृपा करें। ऐसे कानों से सुनते ही hanumanji पूर्ण प्रेम में मग्न हो गए और बार बार नाएसी पद सीसा, बोला बचन जोरी कर कीसा, अब कृत्य भयउ में माता, आशीष तव अमोघ विख्याता। hanumanji बार बार सीता मैया के चरणों में गिरकर सिर नवाने लगे और फिर हाथ जोड़कर कहा, हे माता, अब मैं कृतार्थ हो गया हूँ, आपका आशीर्वाद अचूक है, यह बात प्रसिद्ध है। सुनहु मात मोहि अतिशय भूखा, लागी देखी सुंदर फल रूखा, सुनु सुत करही विपिन रखवारी, परम सुभट रजनी चर भारी। हे माता सुनो, सुंदर फल वाले वृक्षों को देखकर मुझे बड़ी भूख लग आई है। तब सीता जी ने कहा, हाँ हे बेटा सुनो, बड़े भारी योद्धा राक्षस इस वन की रखवाली करते हैं, तिनकर भय माता मोहुना, जो तुम सुख मानो मन माही। hanumanji ने कहा, हे माता, यदि आप मन में सुख माने तो मुझे उनका भय तो बिल्कुल नहीं है। देखी बुद्धि बल निपुण कपि, कहे जानकी जाहूँ, रघुपति चरण हृदय धरी, तात मधुर फल भाऊं। तब hanumanji को बुद्धि और बल में निपुण देखकर जानकी जी ने कहा, आओ हे तात, श्री रघुनाथ जी के चरण को हृदय में धारण कर मीठे फल खाओ। चले नाई सिर पैठऊ बागा, फल खाए सितरु तोरे लागा, रहे तहाँ बहु भट रखवारे, कछु मारे सी कछु जाय पुकारे। नाथ एक आवा कपि भारी, तही अशोक बाटिका उजारी, खाए सी फल अरोप बिटप उपारे, रक्षक मर्दी मर्दी मही डारे। वे सीता जी को सिर नवाकर चले और बाग में घुस गए। फल खाए, वृक्षों को तोड़ने लगे। वहां बहुत से योद्धा रखवाले थे, उन, उनमें से कुछ को मार डाला और कुछ ने जाकर रावण से पुकार की और कहा, हे नाथ, एक बड़ा भारी बंदर आया है, उसने अशोक वाटिका उजाड़ डाली है, फल खा गया है, वृक्षों को उखाड़ डाला और रखवालों को मसल मसल कर जमीन पर डाल दिया है। सुनी रावण पठे भटनाना, तिनहि देखी गरजेउ हनुमाना, सब रजनीचर कपि संघारे, गए पुकारत कछु अध मारे। पुनि पठे ते ही अच्छ कुमारा, चला संग ले सुभट अपारा। आवत देखी बिटप गही, गही तर्जा, ताही निपति महादुनि गर्जा। यह सुनकर रावण ने बहुत से योद्धा भेजे। उन्हें देखकर hanumanji ने गर्जना की और hanumanji ने सब राक्षसों को मार डाला। कुछ तो अधमरे थे, चिल्लाते हुए गए। फिर रावण ने अक्षय कुमार को भेजा। वह असंख्य श्रेष्ठ योद्धाओं को साथ लेकर चला और उसे आते देखकर hanumanji ने एक वृक्ष हाथ में लेकर उसे ललकारा और उसे मारकर महाध्वनि बड़े जोर से गर्जना की। कछु मारे सी कछु मरदेसी, कछु मिलाई सी धरि धूर, कछु पुनि जाय पुकारे प्रभु मरकट बलि भूर। सियावर रामचंद्र की जय। उन्होंने सेना में कुछ को मार डाला, कुछ को मसल डाला, कुछ को पकड़ पकड़ कर धूल में मिला दिया। कुछ ने फिर जाकर पुकार की, हे प्रभु बंदर बहुत बलवान है, सुने सुत बदलंकेश रिसाना, पठे सी मेघनाद बलवाना, मारे सी जाने सुत बांध सिताही, देखी कपि कहाँ कराई। पुत्र का वध सुनकर रावण क्रोधित हो उठा और उसने अपने ज्येष्ठ पुत्र बलवान मेघनाद को भेजा। उसने कहा कि हे पुत्र, मारना नहीं, उसे बांध कर लेकर आना और उस बंदर को देख कर जाओ कि कहाँ का है। चला इंद्रजित अतुलित जोधा, बंधु निधन सुनी उपजा क्रोधा। कपि देखा दारुण भट आवा, कटकटाई गरजा रुधावा, अति विशाल तरु एक उपारा, बिरत किन लंकेश कुमारा। रहे महाबट ताके संगा, गही गही कपि मदई निज अंगा। इंद्र को जीतने वाला अतुलनीय योद्धा मेघनाद चला। भाई के मारे जाने का सुनकर उसे क्रोध आया और hanumanji ने देखा कि अब की भयानक योद्धा आया है। तब वे कटकटा कर गरजे और दौड़े और उन्होंने एक बहुत बड़ा वृक्ष उखाड़ लिया और उसके प्रहार से लंकेश्वर रावण के पुत्र मेघनाद को बिना रथ का कर दिया। रथ को तोड़कर उसे नीचे पटक दिया और उसके साथ जो बड़े-बड़े योद्धा थे उनको पकड़ पकड़ कर hanumanji अपने शरीर से मसलने लगे। तिनन निपाति ताहि सन बाजा, भिरे जुगल मानहु गजराजा। मुठिका मारी चढ़ा तरु जाई, ताही एक क्षण मूर्छा आई। उठी बहुरी किन्ह सी बहु माया, जीति न जाए प्रभंजन जाया। उन सबको मारकर फिर मेघनाद से लड़ने लगे और लड़ते हुए ऐसे मालूम होते थे मानो दो गजराज श्रेष्ठ हाथी भिड़ गए हों। हर hanumanji ने उसे एक घूंसा मारकर वृक्ष पर जाकर चढ़ गए। उसको क्षण भर के लिए मूर्छा आ गई। फिर उठकर उसने बहुत माया रची, परंतु पवन के पुत्र उससे जीत नहीं, जीते नहीं जाते। ब्रह्म अस्त्र ते ही सांधा कपि मन किन विचार, जो न ब्रह्म सर मानव महिमा मिटये पार। सियावर रामचंद्र की जय। अंत में उसने ब्रह्मास्त्र का साधन प्रयोग किया। तब hanumanji ने मन में विचार किया कि यदि ब्रह्मास्त्र को नहीं मानता हूँ तो अपार महिमा इसकी मिट जाएगी। और ब्रह्म बाण कपि कहूँ ते ही मारा, पर तहि बार कटकु संघारा, तही देखा कपि मूर्छित भयउ, नाग पास बांधे सी ले गए। उसने hanumanji को ब्रह्म बाण मारा, जिसके लगते ही वे वृक्ष से नीचे गिर पड़े। परंतु गिरते समय भी उन्होंने बहुत सी सेना मार डाली और जब उसने देखा कि hanumanji मूर्छित हो गए, तब उनको नागपाश में बांधकर ले आया। जासु नाम जपि सुनहु भवानी, भव बंधन काटही निर्ज्ञानी, तासु दूत के बंध तरुआवा, प्रभु कारज लगी कपहि बंधावा, कपि बंधन सुन निश्चर आए, कौतुक ला, लागी सभा सब आए, दस मुख सब दीखी कपि जाए, कहीं न का जाए कछुअत प्रभुताई। शिव जी कहते हैं, भवानी सुनो, जिनका नाम जपकर ज्ञानी विवेकी मनुष्य संसार में जन्म मरण के बंधन को काट डालते हैं, उनका दूत कहीं बंधन में आ सकता है? किंतु प्रभु के लिए श्री hanumanji ने स्वयं अपने आप को बंधवा लिया और बंदर को बांधा जानकर सुनकर राक्षस दौड़े और कौतुक के लिए तमाशा देखने के लिए सभी सभा में आए। hanumanji ने जाकर रावण की सभा देखी, उसकी अत्यंत प्रभुता ऐश्वर्य कुछ कही नहीं जाती। कर जोरे सुर दिसिप बिनीता, भ्रुकुट बिलोकत सकल सभीता, देखी प्रताप न कपि मन संका, झिमी अहिगन महु गरुड़ संका। देवता और दिक्पाल हाथ जोड़े बड़ी नम्रता के साथ भयभीत हुए सब रावण की ओर ताक रहे हैं, उसका रुख देख रहे हैं। उसका ऐसा प्रताप देखकर भी hanumanji के मन में जरा भी डर नहीं हुआ। वे निशंक खड़े रहे जैसे सर्पों के समूह में गरुड़ निर्भय रहते हैं। कपिहि बिलोकी दसानन बिहसा कही दुर्बात, सुत बद सूरत की नहीं, पुनि उपजा हृदय विषाद। सियावर रामचंद्र की जय। hanumanji को देखकर रावण दुर्वचन कहता हुआ खूब हंसा। फिर पुत्र वध का स्मरण किया तो उसके हृदय में विषाद उत्पन्न हो गया। कह लंकेश कवंते कीसा, के ही के बल घालेसी बन खीसा, की धो श्रवण सुने ही नहीं मोही, देख अति असंख सट तोही। लंकापति रावण ने कहा, रे वानर, तू कौन है? किसके बल पर तूने वन को उजाड़ कर नष्ट कर डाला? क्या तूने कभी मेरा नाम और यश कानों से नहीं सुना? रे शठ, मैं तुझे अत्यंत निशंक देख रहा हूँ। मारि निशीचर के अपराध, कहु सट तो ही न प्राण के बाधा। सुनो रावण ब्रह्मांड निकाया, पाई जासु बल विरचित माया। तूने किस अपराध से राक्षसों को मारा है? रे मूर्ख, बता, क्या तुझे प्राण जाने का भय नहीं है? तब hanumanji ने कहा, हे रावण सुन, जिनका बल पाकर माया संपूर्ण ब्रह्मांडों के समूहों की रचना करती है, जाके बल बिरंची हरि ईसा, पालत सृजत हरत दस सीसा, जा बल सीस धरत सहसानन, अंड कोस समेत गिरिकानन, जिनके बल से हे दश शीश ब्रह्मा विष्णु महेश सृष्टि का सृजन पालन और संहार करते हैं, जिनके बल से सहस्त्र मुख फणों वाले शेष जी पर्वत और वन सहित समस्त ब्रह्मांड को सिर पर धारण करते हैं, जो देवताओं की रक्षा के लिए नाना प्रकार के देह धारण करते हैं और जो तुम्हारे जैसे मूर्खों को शिक्षा देने वाले हैं, जिन्होंने शिवजी के कठोर ध-, कठोर धनुष तक को तोड़ डाला और उसी के साथ राजाओं के समूह का गर्व चूर चूर कर दिया।
जिन्होंने खर दूषण त्रिशरा और बाली को मार डाला, जो सब के सब अतुलनीय बलवान थे, जिनके लेश मात्र बल से तुमने समस्त चराचर जगत को जीत लिया और जिनकी प्रिय पत्नी को तुम चोरी से हर लाए हो, मैं उन्हीं का दूत हूँ। जाके बल्लभ लेस्ते जीते हूँ चराचर झारी, तासु दूत में जा करी हरि आनहु प्रिय नारी सियावर रामचंद्र की जय। जानो मैं तुम्हारी प्रभुताई, सहस बाहु सन परी लड़ाई, समर बालिक सन करी जसु पावा, सुनी कपि बचन बिहसी बहरावा। मैं तुम्हारी प्रभुता को खूब जानता हूँ, सहस बाहु से तुम्हारी लड़ाई हुई थी और बाली से युद्ध करके तुमने यश को प्राप्त किया था। hanumanji के ऐसे मार्मिक वचन सुनकर रावण ने हंसकर बात ठाल दी। हे राक्षसों के स्वामी, मुझे भूख लगी थी इसलिए मैंने फल खाए, खाए फल प्रभु लागी भूखा, कपि स्वभाव में तोरऊ रूखा और वानर स्वभाव के कारण वृक्ष तोड़े। हे निशाचरों के मालिक, देह सबको परम प्रिय है। कुमार्ग पर चलने वाले दुष्ट राक्षस जब मारने लगे तब जिन्होंने मुझे मारा उनको मैंने भी मारा। उस पर तुम्हारे पुत्र ने मुझको बांध लिया, किंतु मुझे अपने बंधे जाने की कुछ लज्जा नहीं है। मैं तो अपने प्रभु का कार्य किया चाहता हूँ। हे रावण, मैं हाथ जोड़कर तुमसे विनती करता हूँ, तुम अभिमान छोड़कर मेरी सीख सुनो। तुम अपने पवित्र कुल का विचार करके देखो और भ्रम छोड़कर भक्त भयहारी भगवान को बचो। जो देवता राक्षस और समस्त चराचर को खा जाता है, वह काल भी जिनके डर से अत्यंत डरता है, उनसे कदापि बैर ना करो और मेरे कहने से जानकी जी को जाने दो। प्रणत पाल रघुनायक करुणा सिंधु करारी, गए सरन प्रभु राखिए तब अपराध बिसार। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। खर के शत्रु श्री रघुनाथ जी शरणागतों के रक्षक और दया के समुद्र हैं। शरण जाने पर प्रभु तुम्हारा अपराध भुलाकर तुम्हें अपनी शरण में रख लेंगे। रामचरण पंकज उर धरहूँ, लंका अचल राज तुम करहूँ, ऋषि पुलस्ति जसु बिमल मयंका, ते ही ससी महु जनि हूँ लंका। तुम श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों को हृदय में धारण करो और लंका का अचल राज्य करो। ऋषि पुलस्त्य जी का यश निर्मल चंद्रमा के समान है, उस चंद्रमा में तुम कलंक ना बनो और राम नाम के बिना वाणी शोभा नहीं पाती। मद मोह को छोड़ विचार कर देखो। हे देवताओं के शत्रु, सब गहनों से सजी हुई सुंदर स्त्री भी कपड़ों के बिना शोभा नहीं पाती और राम विमुख पुरुष की संपत्ति और प्रभुता रही हुई भी चली जाती है, उसका पाना न पाने के समान है। जिन नदियों के मूल में कोई जल स्रोत नहीं है, जिन्हें केवल बरसात का ही आसरा है, वे वर्षा बीत जाने पर फिर तुरंत सुख जा सूख जाते हैं। सुनी दस कंठ कहूँ पनरोपी, विमुख राम त्राता नहीं कोपी, शंकर सहस विष्णु अज तो ही सकही न राखी राम कर द्रोही।
हे रावण सुनो, मैं प्रतिज्ञा करके कहता हूँ कि राम विमुख की रक्षा करने वाला कोई नहीं है। हजारों शंकर, विष्णु और ब्रह्मा भी श्री रामचंद्र जी के साथ द्रोह करने वाले तुमको बचा नहीं सकते। और मोह ही जिसका मूल है, ऐसी अज्ञान जनित बहुत पीड़ा देने वाले तम रूप अभिमान का त्याग कर दो और रघुकुल के स्वामी कृपा के समुद्र भगवान श्री रामचंद्र जी का भजन करो। मोह मूल बहुसूल पद त्याग हूँ तम अभिमान, भजहु राम रघुनायक कृपा सिंधु भगवान सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। यद्यपि कही कपि अतिहित बानी, भगति विवेक बिरति नहीं सानी, बोला बिहसी महा अभिमानी, मिला हम ही कपि गुरुबड़ ज्ञानी। यद्यपि hanumanji ने भक्ति, ज्ञान, वैराग्य और नीति से सनी हुई बहुत ही हित की वाणी कही, तो भी वह महान अभिमानी रावण बहुत हंसकर व्यंग से बोला कि हमें यह बंदर बड़ा ज्ञानी गुरु मिला है। रे दुष्ट, तेरी मृत्यु निकट आ गई है, अधम मुझे शिक्षा देने चला है। तब hanumanji ने कहा, इससे उल्टा ही होगा, अर्थात मृत्यु तेरी निकट आई है, मेरी नहीं। यह तेरा मति भ्रम है, बुद्धि का फेर है, यह मैंने प्रत्यक्ष जान लिया है। और hanumanji के ऐसे वचन सुनकर रावण और कुपित हो गया और बोला, अरे इस मूर्ख का प्राण शीघ्र क्यों नहीं हर लेते। सुनते ही सारे राक्षस उसे मारने दौड़े और उसी समय मंत्रियों के साथ विभीषण जी वहां पहुंचे और उन्होंने सिर नवाकर और बहुत विनय करके रावण से कहा कि दूत को मारना नहीं चाहिए, यह नीति के विरुद्ध है। हे गोसाई, कोई दूसरा दंड दिया जाए। सबने कहा, भाई यह सलाह उत्तम है। और यह सुनते ही रावण हंसकर बोला, अच्छा तो बंदर को अंग भंग करके लौटा दिया जाए। कपि के ममता पूछ पर सब ही कहूँ समझाई, तेल बोरी पट बांधी पुनी, पावक देहु लगाई, सियावर रामचंद्र की जय। मैं सबको समझा कर कहता हूँ कि बंदर की ममता पूंछ पर होती है, अतः तेल में कपड़ा डुबाकर उसे इसकी पूंछ में बांधकर आग लगा दो। पूंछ हिन बानर तह जाई, तब सठ निज नाथई लई आई, जिनके गिनसी बहुत बड़ाई, देखो मैं तिनके प्रभुताई। जब बिना पूंछ का यह बंदर वहां अपने स्वामी के पास जाएगा, तब यह मूर्ख अपने मालिक को साथ लेकर के आएगा, जिनकी इसने बहुत बड़ाई की है, मैं भी जरा उनकी प्रभुता तो देखूं। और बचन सुनत कपि मन मुस्काना, भाई सहाय सारद में जाना, जात उधान सुनी रावण बचना, लागे रचे मूड़ सोई रचना। यह वचन सुनते ही hanumanji मंद मंद मुस्काए और मन ही मन बोले कि मैं जान गया सरस्वती जी इसे एक ऐसी बुद्धि देने में सहायक हुई है। और रावण के वचन सुनकर मूर्ख राक्षस वहीं पूंछ में आग लगाने की तैयारी करने लगे। पूंछ के लपेटने में इतना तक कपड़ा और तेल घी लगा कि नगर में कपड़ा घी और तेल कुछ नहीं रहा। रहा न नगर बसन घृत तेला, बाड़ी पूछ किन कपि खेला।
और hanumanji ऐसा खेल किए कि पूंछ बढ़ गई, लंबी हो गई। नगरवासी लोग तमाशा देखने आए, वे hanumanji को पैर से ठोकर मारते, उनकी हंसी करते, ढोल बजते हैं, सब लोग तालियां पीटते हैं। hanumanji को नगर में फिराकर फिर पूंछ में आग लगा दी और अग्नि को जलते हुए देखकर hanumanji तुरंत ही बहुत छोटे रूप में आ गए। बंधन से निकलकर वे सोने की अटारियों पर जा चढ़े। उनको देखकर राक्षसों की स्त्रियां भयभीत हो गई। हरि प्रेरित ही अवसर चले चले मरुत उनचास, अट्टहास करी गर्जा कपि बढ़ी लागा आकाश। उस समय भगवान श्री हरि की प्रेरणा से उनचासों पवन चलने लगे और hanumanji अट्टहास करके गरजे और बढ़कर आकाश से जा लगे। देह विशाल परम हरुआई, मंदिर ते मंदिर चढ़ जाई, जरई नगर बा लोग बिहाला, झपट लपट बहु कोटि कराला, तातु मातु हाँ सुनई पकार, ए अवसर को हम ही उबारा। हम जो कहा यह कपि नहीं कोई, बानर रूप धरे सुर कोई, साधु अवज्ञा कर फलु ऐसा, जरई नगर अनाथ कर जैसा, जारा नगर नमिष एक माही, एक विभीषण कर गृह नाई। देह बड़ी विशाल परंतु बहुत ही हल्की फुर्तीली है। वे दौड़कर एक महल से दूसरे महल पर चढ़ जाते। नगर जल रहा, लोग बेहाल हो गए, आग की करोड़ों भयंकर लपटें झपट रही है। हाय बप्पा हाय मैया, इस अवसर पर हमें कौन बचावेगा। चारों ओर यही पुकार सुन रही है। हमने तो पहले ही कहा था यह वानर नहीं है, वानर रूप धरे कोई देवता है। और साधु के अपमान का यही फल होता है कि नगर अनाथ के नगर की तरह जल रहा है। hanumanji ने एक ही क्षण में सारा नगर जला डाला, एक विभीषण के घर को नहीं जलाया। शिव जी कहते हैं, हे पार्वती, जिन्होंने अग्नि को बनाया hanumanji उन्हीं के दूत हैं, इसी कारण वे अग्नि से नहीं जले। और hanumanji उलट पुलट कर एक ओर से दूसरी ओर तक सारी लंका जला दी और फिर समुद्र में कूद पड़े। पूंछ बुझाकर थकावट दूर करके फिर छोटा सा रूप धारण कर hanumanji श्री जानकी जी के सामने हाथ जोड़कर जाकर खड़े हुए। मात मोहि दीजे कछु चीना, जैसे रघुनायक मोहि दीना। चूड़ामणि उतार तब दयऊं, हर्ष समेत पवन सुत लयऊं। तब hanumanji ने कहा, हे माता, मुझे कोई ऐसा चिन्ह दीजिए जैसे रघुनाथ जी ने मुझे दिया है। तब सीता जी ने चूड़ामणि उतार कर दी और hanumanji ने उसे हर्षपूर्वक ले लिया। कहूँ तात असमोर प्रणामा, सब प्रकार प्रभु पूरन कामा, दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। जानकी जी ने कहा, हे तात, मेरा प्रणाम निवेदन करना और इस प्रकार कहना, हे प्रभु, यद्यपि आप सब प्रकार से पूर्ण काम है, आपको किसी प्रकार की कामना नहीं है, तथापि दीनों दुखियों पर दया करना आपका बिरद है और मैं दीन हूँ, अतः इस बिरद को याद करके हे नाथ मेरे भारी संकट को दूर कीजिए। हे तात, इंद्रपुत्र जयंत की कथा सुनाना और प्रभु को उनके बाण का प्रताप समझाना, स्मरण कराना। यदि महीने भर में नाथ ना आए तो फिर मुझे जीते जी ना पाएंगे। हे हनुमान, कहो मैं किस प्रकार प्राण रखूं। हे तात, तुम भी अब जाने को कह रहे हो, तुमको देखकर छाती ठंडी हुई थी, फिर मुझे वही दिन और वही रात जनक सुत ही समझाई करे बहुविधि धीरज चिन्ह।
चरण कमल सिरनाय कपि, गवन राम पही किन्न सियावर रामचंद्र की जय। hanumanji ने जानकी जी को समझाकर बहुत प्रकार से धीरज दिया और उनके चरण कमलों में सिर नवाकर श्री राम जी के पास गमन किया और चलते समय उन्होंने महाध्वनि से भारी गर्जन किया, जिसे सुनकर राक्षसों की स्त्रियों के गर्भ गिरने लगे। समुद्र लांघ कर वे इस पार आए और उन्होंने वानरों को किलकिला शब्द हर्ष ध्वनि सुनाया। सबद किलकिला कपिन सुनावा, हर्ष सब बिलो की हनुमाना, नूतन जन्म कपिन तब जाना। hanumanji को देखकर सब हर्षित हो गए और तब वानरों ने अपना नया जन्म समझा। hanumanji का मुख प्रसन्न है, शरीर में तेज विराजमान है, जिससे उन्होंने समझ लिया कि ये श्री रामचंद्र जी का कार्य करके आए हैं। सब hanumanji से मिले और बहुत सुखी हुए, जैसे तड़पती हुई मछली को जल मिल गया हो, और सब हर्षित होकर नए नए इतिहास पूछते हुए श्री रघुनाथ जी के पास चले। तब सब लोग मधुवन के भीतर गए और अंगद की सम्मति से सबने मधुर फल खाया और जब रखवाले बरजने लगे तब घूंसों की मार मारते ही सब रखवाले भाग छूटे। उन सबने जाकर पुकारा कि युवराज अंगद वन उजाड़ रहे हैं। यह सुनकर सुग्रीव हर्षित हुए कि वानर प्रभु का कार्य कर आए हैं और यदि सीता जी की खबर ना पाई होती तो क्या वे मधुवन के फल खा सकते थे। इस प्रकार राजा सुग्रीव मन में विचार कर ही रहे थे कि समाज सहित वानर आ गए और सबने आकर सुग्रीव के चरणों में सिर नवाया। कपिराज सुग्रीव सभी से बड़े प्रेम के साथ मिले। उन्होंने कुशल पूछी। तब वानरों ने उत्तर दिया, आपके चरणों के दर्शन से सब कुशल है। श्री राम जी की कृपा से विशेष कार्य में सफलता हुई है। हे नाथ, hanumanji ने ही सब कार्य किया और सब वानरों के प्राण बचा लिए। यह सुनकर सुग्रीव जी hanumanji से फिर मिले और सब वानरों समेत समेत श्री रघुनाथ जी के पास चले। श्री राम जी ने जब वानरों को कार्य किए हुए आते देखा तब उनके मन में विशेष हर्ष हुआ। दोनों भाई स्फटिक शिला पर बैठे थे। सब वानर जाकर उनके चरणों पर गिर पड़े। राम कपिन जब आवत देखा, किए काज मन हरस विशेषा। फटिक शिला बैठे दो भाई, परे सकल कपि चरने न जाई। प्रीति सहित सब भेंट रघुपति करना पुंज, पूछी कुशल नाथ अब कुशल देखी पद कंज। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। दया की राशि श्री रघुनाथ जी सबसे प्रेम सहित गले लगकर मिले, कुशल पूछी। बानरों ने कहा, हे नाथ, आपके चरण कमलों के दर्शन पाने से सब कुशल है। तब जामवंत कह सुनु रघुराया, जा पर नाथ करहु तुम दाया। ताहि सदा शुभ कुशल निरंतर, सुर नर मुनि प्रसन्नता ऊपर। सोई भी जय बिनई गुण सागर, तासु सुज सुत लव को उजागर। जामवंत ने कहा, हे रघुनाथ जी सुनिए, हे नाथ, जिस पर आप दया करते हैं उसे सदा कल्याण और निरंतर कुशल है। देवता हो, मनुष्य हो, मुनि हो, सभी उस पर प्रसन्न रहते हैं। वही विजयी है, वही विनयी है और वही गुणों का समुद्र बन जाता है। उसी का सुंदर यश तीनों लोकों में प्रकाशित होता है और प्रभु की कृपा से सब कार्य हुआ। आज हमारा जन्म सफल हो गया। हे नाथ, पवन पुत्र hanumanji ने जो करनी की है उसका हजार मुखों से भी वर्णन नहीं किया जा सकता है। तब जामवंत ने hanumanji के सुंदर चरित्र श्री रघुनाथ जी को सुनाए और वे चरित्र सुनने पर कृपा निधि श्री रामचंद्र जी के मन को बहुत ही अच्छे लगे। उन्होंने हर्षित होकर hanumanji को फिर हृदय से लगाया लिया और कहा, हे तात, कहो सीता किस प्रकार रहती है और अपने प्राणों की रक्षा करती है। तब hanumanji ने कहा, नाम अपाहरु दिवस निसी, ध्यान तुम्हार कपाट, लोचन निज बद जंत्रित, जाहि प्रा-, जेहि प्राण कही बाट। सियावर रामचंद्र की जय। आपका नाम रात दिन पहरा देने वाले हैं, आपका ध्यान ही किवाड़ है और नेत्रों को आपके चरण में लगाए रहती है। यही ताला लगा है, फिर जा, प्राण जाएं तो किस मार्ग से। चलत मोहि चूड़ामणि दीना, रघुपति हृदय लाई सोई लीना, नाथ जुगल लोचन भरी बारी, बचन कहे कछु जनक कुमारी। चलते समय उन्होंने मुझे चूड़ामणि उतार कर दी है और श्री रघुनाथ जी ने उसे लेकर हृदय से लगा लिया। hanumanji ने फिर कहा, हे नाथ, दोनों नेत्रों में जल भरकर जानकी जी ने मुझसे कुछ वचन कहे हैं, वो सुने आप। छोटे भाई समेत प्रभु के चरण पकड़ना, कहना कि आप दीन बंधु हैं, शरणागत के दुखों को हरने वाले हैं। मैं मन वचन और कर्म से आपके चरणों की अनुरागिणी हूँ। फिर स्वामी, आपने मुझे किस अपराध से त्याग दिया? एक दोष में मैं अपना अवश्य मानती हूँ कि आपका वियोग होते ही मेरे प्राण नहीं चले गए, किंतु हे नाथ, यह तो नेत्रों का अपराध है जो प्राणों के निकलने में हठपूर्वक बाधा देते हैं। विरह अग्नि है, शरीर रुई है, श्वास पवन है, और इस प्रकार अग्नि और पवन का संयोग होने से यह शरीर क्षण मात्र में जल सकता है, परंतु नेत्र आपके हित के लिए प्रभु के स्वरूप को देखकर सुखी होने के लिए जल से आंसू बरसाते हैं, जिससे विरह की आग से भी देह जल नहीं पाती। सीता जी की विपत्ति बहुत बड़ी है, हे दीन दयालु, वह बिना कही ही अच्छी है, कहने से आपको बड़ा कलेश होगा। निमिष निमिष करुणानिधि जाहि कलप संबीति, बेगी चली प्रभु आनिए, भुज बल खल दल जीत। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। हे करुणा निधान, उनका एक एक पल कल्प के समान बीतता है। अतः हे प्रभु, तुरंत चलिए और अपने भुजाओं के बल से दुष्टों के दल को जीत कर सीता मैया को ले आइए। और सीता जी के दुख को सुनकर सुख के दाम प्रभु के कमल नेत्रों में जल भर आया। बोले, मन वचन और शरीर जिस मेरी ही गति है, मेरा ही आश्रय है, उसे क्या स्वप्न में भी विपत्ति हो सकती है। hanumanji ने कहा, हे प्रभु, विपत्ति तो वही है जब आपका भजन स्मरण ना हो। हे प्रभु, राक्षसों की बात ही कितनी है, आप शत्रु को जीत कर जानकी जी को ले आवेंगे।
सुनु कपितो ही समन उपकारी, नहीं को सुर नर मुनि तनुधारी। भगवान कहने लगे, हनुमान सुन, तेरे समान मेरा उपकारी देवता मनुष्य अथवा मुनि कोई भी शरीरधारी नहीं है। मैं तेरा प्रति उपकार तो क्या करूं, मेरा मन भी तेरे सामने नहीं हो सकता। हे पुत्र सुन, मैंने मन में खूब विचार करके देख लिया है कि मैं तुझसे उऋण नहीं हो सकता। देवताओं के रक्षक प्रभु बार बार hanumanji को देख रहे हैं। नेत्रों में प्रेम अश्रुओं का जल भर गया है, शरीर अत्यंत ही पुलकित है। प्रभु के वचन सुनकर और उनके प्रसन्न मुख तथा पुलकित अंगों को देखकर hanumanji हर्षित हो गए और प्रेम में विकल होकर, हे भगवान मेरी रक्षा करो, हे भगवान मेरी रक्षा करो, रक्षा करो कहते हुए श्री राम जी के चरणों में गिर पड़े। त्राहि त्राहि भगवान चरण पर प्रेमाकुल, त्राहि त्राहि भगवंत सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बार बार प्रभु चाहे उठावा, प्रेम मगन ते ही उठब न भावा। प्रभु उनको बार बार उठाना चाहते हैं, परंतु प्रेम में डूबे हुए श्री hanumanji को चरणों से उठना सुहाता ही नहीं है। प्रभु का कर कमल श्री hanumanji के सिर पर है और उस स्थिति का स्मरण करके शिव जी प्रेम मग्न हो गए। सावधान मन करी पुनि शंकर, लागे कहन कथा अति सुंदर, कपि उठाई प्रभु हृदय लगावा, कर गही परम निकट बैठावा। फिर मन को सावधान करके शंकर जी का अत्यंत सुंदर कथा कहने लगे। hanumanji को उठाकर प्रभु ने हृदय से लगाया और हाथ पकड़कर अत्यंत निकट बैठा लिया। हे हनुमान, बताओ तो रावण के द्वारा सुरक्षित लंका और उसके बड़े बांके किले को तुमने किस तरह जलाया? और hanumanji ने प्रभु को प्रसन्न जानकर अभिमान रहित वचन बोले, बंदर का बस यही बड़ा पुरुषार्थ है कि वह एक डाल से दूसरी डाल पर चला जाता है। मैंने जो समुद्र लांघ कर सोने का नगर जलाया और राक्षसगण को मारकर अशोक वन को उजाड़ डाला, ये सब तो है श्री रघुनाथ जी, आप ही का प्रताप है। हे नाथ, इसमें मेरी प्रभुता कुछ भी नहीं। हे प्रभु, जिस पर आप प्रसन्न हो उसके लिए कुछ भी कठिन नहीं है। आपके प्रभाव से रुई जो स्वयं ही बहुत जल्दी जल जाने वाली वस्तु है, बड़वा नल को निश्चय ही जला सकती है। हे नाथ, मुझे अत्यंत सुख देने वाली अपनी निश्चल भक्ति प्राप्त करके दीजिए। hanumanji की अत्यंत सरल वाणी को सुनकर हे भवानी, तब प्रभु श्री रामचंद्र जी ने एवमस्तु ऐसा ही हो कहा। हे उमा, जिसने श्री राम जी का स्वभाव जान लिया उसे भजन छोड़कर दूसरी बात सुहाती ही नहीं है। यह स्वामी सेवक का संवाद जिसके हृदय में आ गया, वही श्री रघुनाथ जी के चरणों की भक्ति पा गया। प्रभु के वचन सुनकर वानरगण कहने लगे, कृपालु आनंद कंद श्री राम जी की जय हो। सुनी प्रभु वचन कहीं कृपि वृंदा, जय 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 कृपाल सुख कंदा।
तब श्री रघुनाथ जी ने कपिराज सुग्रीव को बुलाया और कहा, चलने की तैयारी करो, अब विलंब किस कारण की जाए। वानरों को तुरंत आज्ञा दो। और भगवान की यह लीला देखकर बहुत से फूल बरसाकर हर्षित होकर देवता आकाश से अपने अपने लोक को चले। और वानर राज सुग्रीव ने शीघ्र ही वानरों को बुलाया। सेनापतियों के समूह समूह आ गए। वानर भालुओं के झुंड अनेक रंगों के हैं और उनमें अतुलनीय बल है और वे प्रभु के चरण कमलों में सिर नवाते हैं। महान बलवान रीछ और वानर गरज रहे हैं। श्री राम जी ने वानरों की सारी सेना देखी, तब कमल नेत्रों से कृपा पूर्वक उनकी ओर दृष्टि डाली और राम जी की कृपा का बल पाकर श्रेष्ठ वानर मानो पंख वाले बड़े पर्वत हो गए। तब श्री राम जी ने हर्षित होकर प्रस्थान किया। अनेक सुंदर और शुभ शकुन हुए, जिनकी कीर्ति सब मंगलों से पूर्ण है। उनके प्रस्थान के समय शकुन होना यह नीति है, लीला की मर्यादा है। प्रभु का प्रस्थान जानकर जानकी जी ने भी ये जान लिया। उनके बाएं अंग फड़क फड़क कर मानो कह देते थे, श्री राम आ रहे हैं, श्री राम आ रहे हैं। फर की बाम अंग जनु कही, प्रभु पयान जाना वैदेही। जानकी जी जो जो शकुन होते थे वही वही रावण के लिए अपशकुन हुए। सेना चली, उसका वर्णन कौन कर सकता है। चला कटुक को बढ़ने पारा, गर्ज ही भानर बालू अपारा। असंख्य वानर भालू गर्जना कर रहे। नख ही जिनके शास्त्र हैं, वे इच्छा अनुसार चलने वाले रीछ वानर पर्वतों और वृक्षों को धारण किए। कोई आकाश मार्ग से कोई पृथ्वी पर चले जा रहा है। वे सिंह के समान गर्जना कर रहे हैं और उनके चलने और गर्जना से दिशाओं के हाथी विचलित होकर चिंघाड़ रहे हैं। चिक कर ही दिग्गज डोल माही गिरि लोल सागर खरबरे। मन हर्ष सब गंधर्व सुरमुनि नाग किन्नर दुख टरे। कटकटही मरकट बिकट भट बहु कोट कोट नदावही। जय राम प्रबल प्रताप कोसल नाथ गुनगुन गावही। सही सक न भार उदार ही पति बार बार ही मोहे। कह दसन पुनि पुनि कमठ पृष्ठ कठोर सोम किमि सोह ही रघुबीर रुचिर प्रयाण परिस्थिति जानि परम सुहावनी। जनु कमठ खर पर सर्पराज सो लिखत अबिचल पावनी। यही विधि जाय कृपा निधि उतरे सागर तीर जह तह लागे खान फल भले विपुल कपिवीर। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। पृथ्वी डोलने लगी, पर्वत चंचल हो गए, कांपने लगे, समुद्र खलबला उठे। गंधर्व हो, देवता हो, मुनि हो, नाग हो, किन्नर, सब के सब मन में हर्षित हुए कि अब हमारे दुख टले। अनेक करोड़ भयानक वानर योद्धा कटकटा रहे हैं, करोड़ों ही दौड़ रहे हैं। प्रबल प्रताप कौशलनाथ श्री रामचंद्र जी की जय हो, ऐसा पुकारते हुए वे उनके गुण समूहों को गा रहे हैं। उदार, परम श्रेष्ठ और महान सर्पराज शेष जी भी सेना का बोझ नहीं सह सकते। वे बार बार मोहित हो जाते, घबरा जाते और पुनः पुनः कच्छप की कठोर पीठ को दांतों से पकड़ते। ऐसा करते अर्थात बार बार दांतों को गड़ाकर कच्छप की पीठ पर लकीर सी खींचते हुए वे ऐसे शोभा दे रहे मानो श्री रामचंद्र जी की सुंदर प्रस्थान यात्रा को परम सुहावनी जानकर उसकी अचल पवित्र कथा को सर्पराज शेष जी कच्छप की पीठ पर लिख रहे हों। इस प्रकार कृपा निधान श्री रामचंद्र जी समुद्र तट पर जा उतरे और अनेक रीछ, वानर, वीर जहां तहां फल खाने लगे। वहां लंका में जब से hanumanji लंका को जलाकर गए तब से राक्षस भयभीत रहने लगे। अपने अपने घरों में सब विचार करते कि अब राक्षस कुल को कोई उपाय नहीं है, जिसके दूत के बल का वर्णन नहीं किया जा सकता, उसके स्वयं नगर में आने पर कौन सी भलाई है। हम लोगों की बड़ी बुरी दशा होने वाली है। दूतियों से नगरवासियों के वचन सुनकर मंदोदरी भी बहुत व्याकुल हो गई। वह एकांत में हाथ जोड़कर पति से बोली, रावण के चरणों को लगी और नीति रस में पगी हुई वाणी बोली, हे प्रियतम, श्री हरि से विरोध छोड़ दीजिए। मेरे कहने को अत्यंत हित कर जानकर हृदय में धारण करें। समुचित जासु दूत कई करनी, स्त्रवहि गर्भ रजनी चरधरनी। जिनके दूत की करनी का विचार आते ही राक्षसों की स्त्रियों के गर्भ गिर जाते हैं। हे प्यारे स्वामी, यदि आप भला चाहते हैं तो अपने मंत्री को बुलाकर उसके साथ उनकी स्त्री को भेज दीजिए। सीता आपके कुल रूपी कमलों के वन को दुख देने वाली जाड़े की रात्रि के समान आई है। हे नाथ सुनिए, सीता को दिए बिना शंभु और ब्रह्मा के लिए भी आप भला नहीं हो सकता। श्री रामचंद्र जी के बाण सर्पों के समूह के समान है और राक्षसों के समूह मेढक के समान है। जब तक वे इन्हें ग्रस नहीं लेते तब तक हट छोड़कर उपाय कर लीजिए। मूर्ख और जगत प्रसिद्ध अभिमानी रावण गानों से उसकी वाणी को सुनकर खूब हंसा। श्रवण सुनी सटता करी वाणी, बेहसा जगत विदित अभिमानी। स्त्रियों का स्वभाव सचमुच ही बहुत डरपोक होता है। मंगल में भी भय करती हो, तुम्हारा मन बहुत ही कच्चा है। यदि वानरों की सेना आवेगी तो बेचारे राक्षस उसे खाकर अपना जीवन निर्वाह करेंगे। लोकपाल भी जिसके डर से कांपते हैं उसकी स्त्री डरती हो, यह बड़ी हंसी की बात है। रावण ने ऐसा कहकर हृदय से उसे हंसकर लगा लिया और ममता दर्शाकर वह सभा में चला गया। मंदोदरी हृदय में चिंता करने लगी कि पति पर विधाता प्रतिकूल हो गए हैं और जो ही वह सभा में जाकर बैठा उसने ऐसी खबर पाई कि शत्रु की सारी सेना समुद्र के उस पार आ गई है। उसने मंत्रियों से पूछा कि उचित सलाह कीजिए। तब वे सब हंसे और बोले कि चुप किए रहिए, अपने देवताओं और राक्षसों को जीत लिया है, तब तो कोई श्रम नहीं हुआ, फिर मनुष्य और वानर किस गिनती में आते हैं। मंत्री, वैद, गुरु ये तीन यदि भय और आशा से प्रिय बोलते हैं तो राज्य, शरीर और धर्म इन तीनों का शीघ्र ही नाश हो जाता है। रावण लिए भी वही सहायता आ बनी। मंत्री उसे सुना सुना कर मुंह पर स्तुति करते। अवसर जानकर विभीषण जी आए। उन्होंने बड़े भाई के चरणों में सिर नवाया और वे सिर को नवाकर अपने आसन पर बैठ गए।
और आज्ञा पाकर वचन बोले, हे कृपालु, जब आपने मुझसे बात पूछी ही है तो हे तात, मैं अपनी बुद्धि के अनुसार आपकी हित की बात कहता हूँ। जो मनुष्य अपना कल्याण, सुंदर यश, सुबुद्धि, शुभ गति और नाना प्रकार के सुख चाहता हो, वह हे स्वामी, पर स्त्री के ललाट को चौथ के चंद्रमा की तरह त्याग दे। अर्थात जैसे लोग चौथ के चंद्रमा को नहीं देखते, उसी तरह से पर स्त्री का मुख ना देखे। चौदह भुवन एक पति होई, भूत द्रोह तिष्ठई नहीं सोई। चौदह भुवनों का एक ही स्वामी हो, वह भी जीवों से बैर करके ठहर नहीं सकता। जो मनुष्य गुणों का समुद्र और चतुर हो, उसे चाहे थोड़ा भी लोभ क्यों ना हो, कोई भला नहीं कह सकता। काम क्रोध मद लोभ सब नाथ नरक के पंथ, सब परिहरि रघुबीर ही, भजहु भजई जही संत। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। हे नाथ, काम क्रोध मद और लोभ ये सब नाक नरक के रास्ते हैं। इन सबको छोड़कर श्री रामचंद्र जी को भजिए, जिन्हें संत सतपुरुष भजते हैं। हे तात, राम मनुष्यों के ही राजा नहीं हैं, वे समस्त लोकों के स्वामी और काल के भी काल हैं। वे संपूर्ण ऐश्वर्य, यश, श्री, धर्म, वैराग्य एवं ज्ञान के भंडार हैं, भगवान हैं। वे निरामय, विकार रहित, अजन्मा, व्यापक, अजेय, अनादि और अनंत ब्रह्म हैं। उन कृपा के समुद्र भगवान ने पृथ्वी, ब्राह्मण, गौ और देवताओं का हित करने के लिए ही मनुष्य शरीर को धारण किया है। हे भाई सुनिए, वे सेवकों को आनंद देने वाले, दुष्टों के समूह का नाश करने वाले और वेद तथा धर्म की रक्षा करने वाले हैं। बैर को त्याग कर उन्हें मस्तक नवाइए। वे श्री रघुनाथ जी शरणागत का दुख नाश करने वाले हैं। हे नाथ, उन प्रभु को जानकी जी को दे दीजिए और बिना ही कारण स्नेह करने वाले श्री राम जी को भजिए। जिसे संपूर्ण जगत से द्रोह करने का पाप लगता है, शरण जाने पर प्रभु उसका त्याग नहीं करते। जिनके नाम तीनों तपों को नाश करने वाला है, वे ही प्रभु भगवान मनुष्य रूप में प्रकट हुए हैं। हे रावण, हृदय में इस बात को समझ लीजिए। बार बार पद लगाऊं, विनय करूं दसीस, परिहरि मान मोह मद, भजहूं कोसलाधीश। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। हे दशीश, मैं बार बार आपके चरणों लगता हूँ और विनती करता हूँ कि मन मोह मद को त्याग कर आप कौशलपति श्री राम जी का भजन कीजिए। और मुनि पुलस्त जी ने अपने शिष्य के हाथ ये बात कहला भेजी है कि हे तात, सुंदर अवसर पाकर मैंने तुरंत ही वह बात प्रभु से कह दी है। माल्यवान नामक एक बहुत ही बुद्धिमान मंत्री था, उसने उनके वचन सुनकर बहुत सुख माना और कहा, हे तात, आपके छोटे भाई नीति विभूषण, नीति को भूषण के रूप में धारण करने वाले अर्थात नीतिमान हैं। विभीषण कुछ कह रहे हैं, उसे हृदय में धारण कर लीजिए। रावण ने कहा, ये दोनों मूर्ख शत्रु की महिमा का बखान कर रहे हैं, यहाँ कोई नहीं है, इन्हें दूर करो ना। तब माल्यवान तो घर लौट गया और विभीषण जी हाथ जोड़कर फिर कहने लगे, हे नाथ, पुराण और वेद ऐसा कहते हैं। सुमति कुमति सबके उर रही, नात पुराण निगम अस कहीं, जहाँ सुमति तह संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तह विपदि निदाना। सुबुद्धि और कुबुद्धि सबके हृदय में रहती है। जहाँ सुबुद्धि हो वहाँ नाना प्रकार की संपदाएं, सुख की स्थिति रहती है, और जहाँ कुबुद्धि हो वहाँ परिणाम में विपत्ति ही आती है। तो आपके हृदय में उल्टी बुद्धि आ बसी है, इसी से आपको हित अहित और शत्रु को मित्र मान रहे हैं। जो राक्षस कुल के लिए काल रात्रि के समान है, उन सीता पर आपकी बड़ी प्रीति आ रही है। हे तात, मैं चरण पकड़कर आपसे भीख मांगता हूँ कि आप मेरा दुलार रखिए, श्री रामचंद्र जी को सीता जी को दे दीजिए, जिसमें आपका अहित ना हो। विभीषण ने पंडितों, पुराणों, वेदों द्वारा सम्मत वाणी से नीति बखान कर कही, पर उसे सुनते ही रावण और क्रोधित हो उठा और बोला, रे दुष्ट, अब मृत्यु तेरे निकट आ गई है। मूर्ख, तू जीता तो है सदा मेरा जिलाया हुआ, पर हे मूढ़, पक्ष तू उस शत्रु का ले रहा है। अरे दुष्ट, बताना जगत में ऐसा कौन है जिसे मैंने अपनी भुजाओं के बल से ना जीता हो। मेरे नगर में रहकर प्रेम करता है तपस्वियों पर, मूर्ख उन्हीं से जामिल और उन्हीं को नीति बता। ऐसा कहकर रावण ने उसे लात मारी, परंतु छोटे भाई विभीषण ने मारने पर भी बार बार उसके चरण को पकड़ा। उमा संत कई यह बड़ाई, मंद करत जो करई भलाई। शिव जी कहते हैं, हे उमा, संत की यही बड़ाई है कि वे बुराई करने पर भी बुराई करने वालों की भलाई ही करते हैं। विभीषण जी ने कहा, आप मेरे पिता के समान हैं, मुझे मारा सो तो अच्छा किया, परंतु हे नाथ, आपका भला श्री राम जी को भजने में ही है। इतना कहकर विभीषण अपने मंत्रियों को साथ लेकर आकाश मार्ग में गए और सबको सुनाकर ऐसा करने लगे। श्री राम जी के सत्य संकल्प एवं सर्व समर्थ प्रभु हैं और हे रावण, तुम्हारी सभा काल के वश में है, अतः मैं अब श्री रघुवीर जी की शरण जाता हूँ, मुझे दोष न जा देना। अस कही कला चला विभीषण जबहि, आयुहीन भये सब तबही, साधु अवज्ञा तुरत भवानी, कर कल्याण अखिल के हानि। ऐसा कहकर विभीषण जी जो ही चले त्यों ही सब राक्षस आयुहीन हो गए। और शिव जी कहते हैं, भवानी, साधु का अपमान तुरंत ही संपूर्ण कल्याण की हानि कर देता है। और रावण ने जिस क्षण विभीषण को त्यागा, उसी क्षण वह अभागा हो गया, वैभव रहित हो गया, ऐश्वर्य से हीन हो गया। और विभीषण जी को हर्षित होकर मन में अनेकों मनोरथ करते हुए श्री रघुनाथ जी के पास चले। वे सोचते जाते थे, मैं जाकर भगवान के कोमल और लाल वर्ण के सुंदर चरण कमलों के दर्शन करूंगा, जो सेवकों को सुख देने वाले हैं।
जिन चरणों का स्पर्श पाकर ऋषि पत्नी अहिल्या तर गई और जो दंडक वन को पवित्र करने वाले हैं, जिन चरणों को जानकी जी ने हृदय में धारण कर रखा है, जो कपट मृग के साथ पृथ्वी पर दौड़े थे और जो चरण कमल साक्षात शिवजी के हृदय रूपी सरोवर में विराजते हैं, मेरा अहो भाग्य है कि उन्हीं को मैं आज देखूंगा। जिन चरण की पादुकाओं में भरत जी ने अपना मन लगा रखा है, आहा, आज मैं उन्हीं चरणों को अभी जाकर इन नेत्रों से देखूंगा। यही विधि करत सब प्रेम विचार, आयु सपदि सिंधु यही पारा, कपिन विभीषण आवत देखा जाना कोई रिपु दूत विशेषा। इस प्रकार प्रेम सहित विचार करते हुए शीघ्र समुद्र के उस पार जहां श्री रामचंद्र जी की सेना थी वहां गए और वानरों ने विभीषण को आते देखा तो उन्होंने जाना कि शत्रु को कोई खास शत्रु है। उन्हें ठहरा कर वे सुग्रीव जी के पास आए और उनको सब समाचार कह सुनाया। तब सुग्रीव जी श्री रामचंद्र जी के पास जाकर कहते हैं, हे रघुनाथ जी सुनिए, रावण का भाई आपसे मिलने आया है। प्रभु श्री राम जी ने कहा, हे मित्र, तुम क्या समझते हो, तुम्हारी क्या राय है? तब वानर राज सुग्रीव ने कहा, हे महाराज सुनिए, राक्षसों की माया जानी नहीं जाती। यह इच्छा अनुसार रूप बदलने वाले न जाने किस कारण में आया है। यह मूर्ख शायद हमारा भेद लेने आया है, इसलिए मुझे तो यही अच्छा लगता है कि इसे बांध कर रखा जाए। तब श्री राम जी ने कहा, हे मित्र, तुमने नीति तो अच्छी विचारी, परंतु मेरा प्रण तो है शरणागत के भय को हर लेना। प्रभु के वचन सुनकर hanumanji हर्षित हुए और मन ही मन कहने लगे, भगवान कैसे शरणागत वत्सल, शरणागत में आए हुए पिता की भांति प्रेम करने वाले हैं। श्री राम जी फिर बोले, जो मनुष्य अपने हित का अनुमान करके शरण में आए हुए का त्याग कर देते हैं, वे पामर क्षुद्र हैं, पापमय हैं, उन्हें देखने में भी हानि होती है। जिस करोड़ों ब्राह्मणों की हत्या का पाप लगा हो, शरण में आने पर उसे भी मैं नहीं त्यागता। जीव ज्यों ही मेरे सम्मुख होता है त्यों ही उसके करोड़ों जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। पापी का यह स्वभाव सहज हो जाता है। मेरा भजन उसे कभी नहीं सुहाता। यदि वह रावण का भाई निश्चय ही दुष्ट हृदय का होता तो क्या वो मेरे सम्मुख आ सकता था। जो मनुष्य निर्मल मन का होता है वही मुझे पाता है। मुझे कपट और छल छिद्र नहीं सुहाते। यदि उसे रावण ने भेद लेने के लिए भेजा है तब भी हे सुग्रीव, अपने को कुछ भी भय या हानि नहीं है, क्योंकि हे सखे, जगत में जितने भी राक्षस हैं, लक्ष्मण क्षण भर में उन सबको मार सकता है, और यदि वह भयभीत होकर मेरे शरण में आया है तो मैं उसे प्राणों की तरह रखूंगा। कृपा के धाम श्री राम जी ने हंसकर कहा, दोनों ही स्थितियों में उसे ले आओ। तब अंगद और hanumanji सुग्रीव सहित कृपालु श्री राम जी की जय हो, कृपालु श्री राम जी की जय हो, ऐसा कहते हुए चले। विभीषण जी को आदर सहित आगे करके वानर फिर वहां से चले जहां करुणा की खान श्री रघुनाथ जी थे। नेत्रों को आनंद दान देने वाले दोनों भाइयों को विभीषण जी ने दूर से ही देखा।
फिर शोभा के धाम श्री राम जी को देखकर वे पलक रोक कर ठिठक कर एक टक देखते रह गए। भगवान की विशाल भुजाएं हैं, लाल कमल के समान नेत्र हैं और शरणागत के भय का नाश करने वाला सांवला शरीर है। सिंह के से कंधे हैं, विशाल वक्षस्थल है, चौड़ी छाती अत्यंत शोभा दे रहे हैं और असंख्य कामदेवों के मन को मोहित करने वाला मुख है और भगवान के स्वरूप को देखकर विभीषण जी के नेत्रों में जल भर आया और शरीर अत्यंत पुलकित हो गया। फिर मन में धीरज धरकर उन्होंने कोमल वचन कहे, हे नाथ, मैं दशमुख रावण का भाई हूँ। हे देवताओं के रक्षक, मेरा जन्म राक्षस कुल में हुआ है। मेरा तामसी शरीर है, स्वभाव से ही मुझे पाप प्रिय है, जैसे उल्लू को अंधकार सहज स्नेह होता है। श्रवण सुजसु सुनि आयो प्रभु भंजन भवबीर, त्राहि त्राहि आरती हरन सरन सुखद रघुवीर, सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मैं कानों से आपका यश सुनकर आया हूँ। प्रभु भव के भय को नाश करने वाला है, दुखियों के दुख को दूर करने वाला और शरणागत को सुख देने वाले श्री रघुवीर, मेरी रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए। और प्रभु ने उन्हें ऐसा कहकर दंडवत करते देखा तो अत्यंत हर्षित होकर तुरंत उठे और विभीषण जी के दीन वचन सुनने पर प्रभु के मन को बहुत भाए। उन्होंने अपनी विशाल भुजाओं से पकड़कर उसे हृदय से लगा लिया। छोटे भाई लक्ष्मण सहित गले मिलकर उनको अपने पास बिठाकर श्री राम जी भक्तों के भय को हरने वाले वचन बोले, हे लंकेश, परिवार सहित अपनी कुशल कहो, तुम्हारा निवास बुरी जगह पर है, दिन रात दुष्टों की मंडली में बसते हो, ऐसी दशा में हे सखे तुम्हारा धर्म किस प्रकार निपता है। मैं तुम्हारी सब रीति जानता हूँ, तुम अत्यंत ही नीति निपुण हो, तुम्हें अनीति नहीं सुहाती। हे तात, नरक में रहना से अच्छा है, परंतु विधाता दुष्ट का संग कभी न दे। हे रघुनाथ जी, अब आपके चरणों का दर्शन कर कुशल से हूँ। जो आपने अपना सेवक जानकर मुझ पर दया की है, अब पद दे कि कुशल रघुराय, जो तुम कीनी जानी जंदाया। तब तक जीवन की कुशल नहीं और ना स्वप्न में भी उसके मन को शांति है, जब तक वह शोक के घर का काम विषय कामना को छोड़कर श्री राम जी को नहीं भजता। लोभ, मोह, मत्सर, डाह, मद और मान आदि अनेकों दुष्ट तभी तक हृदय में बसते हैं जब तक कि धनुष बाण और कमर में तरकस धारण किए हुए श्री रघुनाथ जी हृदय में नहीं बसते। ममतापूर्ण अंधेरी रात है जो राग द्वेष रूपी उल्लुओं को सुख देने वाली है, वह ममता रूपी रात्रि तभी तक जीव के मन में बसती है जब तक प्रभु का प्रताप रूपी सूर्योदय नहीं होता। हे श्री राम जी, आपके चरणार वृंद के दर्शन कर अब मैं कुशल से हूँ, मेरा भारी भय मिट गए हैं। हे कृपालु, आप जिस पर अनुकूल होते हैं उसे तीनों प्रकार के भवशूल, आध्यात्मिक, आदि दैविक, आदि भौतिक ताप नहीं व्यापते। मैं अत्यंत नीच स्वभाव का राक्षस हूँ। मैंने कभी शुभ आचरण नहीं किया। जिनका रूप मुनियों के ध्यान में भी नहीं आता, उन प्रभु ने स्वयं हर्षित होकर मुझे हृदय से लगा लिया अहो भाग्य मम अमित अति राम कृपा सुख पुंज, देखो नयन बिरंच शिव, सेव्य जुगल पद कंज सियावर रामचंद्र की जय। हे कृपा और सुख के पुंज श्री राम जी, मेरा अत्यंत असीम सौभाग्य है जो मैंने ब्रह्मा और शिव जी के द्वारा सेवित युगल चरण कमलों को अपने नेत्रों से देखा। तब श्री राम जी ने कहा, हे सखा सुनो, मैं तुम्हें अपना स्वभाव कहता हूँ जिसे काक भुशुंडी शिव जी और पार्वती जी भी जानती हैं। कोई मनुष्य जड़ चेतन जगत का द्रोही हो, यदि वह भी भयभीत होकर मेरे शरण तक आ जाता है और मद मोह तथा नाना प्रकार के छल और कपट को त्याग देता है, तो मैं उसे बहुत शीघ्र साधु के समान कर देता हूँ। माता पिता, भाई, पुत्र, स्त्री, शरीर, धन, घर, मित्र और परिवार, इन सब के ममता, ममत्व रूपी तागों को बटोर कर और उन सब की एक डोरी बंट कर उसके द्वारा जो अपने मन को मेरे चरणों में बांध देता है, सारे सांसारिक संबंधों का केंद्र मुझे बना लेता है, जो समदर्शी है, जिसे कुछ इच्छा नहीं है और जिसके मन में हर्ष, शोक और भय नहीं है, ऐसा सज्जन मेरे हृदय में कैसे बसता है, जैसे लोभी के हृदय में धन बसा करता है। तुम सरीखे संत ही मुझे प्रिय हैं, मैं और किसी के निहोरे से देह धारण नहीं करता। सगुन उपासक परहित निरत नीति दृढ़ नेम, ते नर प्राण समान मम जिनके द्विजपद प्रेम। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। जो सगुन साकार भगवान के उपासक हैं, दूसरे के हित में लगे रहते हैं, नीति और नियमों में दृढ़ हैं और जिन्हें ब्राह्मणों के चरणों में प्रेम है, वे मनुष्य मेरे प्राणों के समान हैं। हे लंकापति सुनो, तुम्हारे अंदर उपर्युक्त सब गुण हैं, इससे तुम मुझे अत्यंत ही प्रिय हो। श्री राम जी के ऐसे वचन सुनकर सब वानरों के समूह कहने लगे, कृपा के समूह श्री राम जी की जय हो, कृपा के समूह श्री राम जी की जय हो। प्रभु की वाणी सुनते और उसे कानों के लिए अमृत जानकर विभीषण जी अघाते नहीं हैं। वे बार बार श्री राम जी के चरण कमलों को पकड़ते हैं। अपार प्रेम है, हृदय में समाता नहीं है। विभीषण जी ने कहा, हे देव, हे चराचर जगत के स्वामी, हे शरणागत के रक्षक, हे सबके हृदय के भीतर को जानने वाले, सुनिए, मेरे हृदय में पहले कुछ वासना थी, वह प्रभु के चरणों की प्रीति रूपी नदी में बह गई है। अब तो हे कृपालु, शिवजी के मन को सदैव प्रिय लगने वाली अपनी पवित्र भक्ति मुझे दीजिए। एवं अस्तु कहकर रणधीर प्रभो श्री रामचंद्र जी ने तुरंत ही समुद्र का जल मांगा और कहा, हे सखा, यद्यपि तुम्हारी इच्छा नहीं है पर जगत में मेरा दर्शन अमोघ है, वह निष्फल नहीं जाता। ऐसा कहकर श्री राम जी ने उनको राज तिलक कर दिया और आकाश से पुष्पों की अपार वृष्टि हुई। श्री राम जी ने रावण के क्रोध रूपी अग्नि में, जो अपने विभीषण की श्वास रूपी पवन से प्रचंड हो रही थी, जलते हुए विभीषण को बचा लिया और उसे अखंड राज्य दे दिया। शिवजी ने जो संपत्ति रावण को दसों सिरों की बलि देने पर दी थी, वही संपत्ति श्री रघुनाथ जी ने विभीषण को बहुत सकुचाते हुए दी।
जो संपत्ति शिव राम नहीं दिन दिए दसमात, सोई संपदा विभीषण नहीं सकुच दिन ही रघुनाथ। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। ऐसे परम कृपालु प्रभु को छोड़कर जो मनुष्य दूसरों को भजते हैं वे बिना सींग पूंछ के समान पशु हैं। अपना सेवक जानकर विभीषण को श्री राम जी ने अपना लिया और प्रभु का स्वभाव वानर कुल के मन को बहुत भाया। फिर सब कुछ जानने वाले, सबके हृदय में बसने वाले, सर्वस्वरूप, सबसे रहित उदासीन कारण से मनुष्य बने हुए तथा राक्षसों के कुल का नाश करने वाले श्री राम जी नीति की रक्षा करने वाले वचन बोले। हे वीर वानर राज, सुग्रीव और लंकापति विभीषण सुनो, इस गहरे समुद्र को किस प्रकार पार किया जाए। अनेक जाति के मगर, सांप और मछलियों से भरा हुआ यह अत्यंत अथाह समुद्र पार करने में सबसे कठिन है। विभीषण जी ने कहा, हे रघुनाथ जी सुनिए, यद्यपि आपका एक बाण ही करोड़ों समुद्र को सोखने वाला है, तथापि नीति ऐसी कही गई है कि पहले जाकर समुद्र से प्रार्थना की जाए। प्रभु, समुद्र आपके कुल में बड़े पूर्वज हैं, वे विचार कर उपाय बतला देंगे, तब रीछ और वानरों की सारी सेना बिना ही परिश्रम के समुद्र पार उतर जाएगी। श्री राम जी ने कहा, हे सखा, तुमने अच्छा उपाय बतलाया है, यही किया जाए यदि देव सहायक हो। यह सलाह लक्ष्मण जी के मन को अच्छी नहीं लगी। श्री राम जी के वचन सुनकर उन्होंने बहुत ही दुख पाया और लक्ष्मण जी ने कहा, हे नाथ, देव का कौन भरोसा, मन में क्रोध कीजिए और समुद्र को सुखा डालिए। यह देव तो कायर के मन का एक आधार है। आलसी लोग ही देव देव पुकारा करते हैं। कादर मन कहूँ एक अगारा, देव देव आलसी पुकारा, सुनत बिहसी बोले रघुवीरा, ऐसे करब धरऊँ मंदिरा। यह सुनकर श्री रघुवीर हंसकर बोले, ऐसा ही करेंगे, मन में धीरज रखो। ऐसा कहकर छोटे भाई को समझाकर श्री रघुनाथ जी समुद्र के समीप गए और उन्होंने पहले सिर नवाकर समुद्र को प्रणाम किया, फिर किनारे पर कुश बिछाकर बैठ गए। इधर ज्यों ही विभीषण जी प्रभु के पास आए थे, त्यों ही रावण ने उनके पीछे दूत भेजे थे। कपट से वानर का शरीर धारण कर उन्होंने सब लीलाएं देखी। वे अपने हृदय में प्रभु के गुणों की और शरणागत पर उनके स्नेह की सराहना करने लगे। फिर वे प्रकट रूप में भी अत्यंत प्रेम के साथ श्री राम जी के स्वभाव की बड़ाई करने लगे। उन्हें दुराव भूल गया। तब वानरों ने जाना कि ये तो शत्रु के दूत हैं और वे उन सबको बांधकर सुग्रीव के पास ले आए। सुग्रीव ने कहा, सब वानरों सुनो, राक्षसों के अंग भंग करके भेज दो। सुग्रीव के वचन सुनकर वानर दौड़े, दूतों को बांध कर उन्होंने सेना के चारों ओर घुमाया और वानर उन्हें बहुत प्रकार से मारने लगे। तब वे दीन होकर पुकारते थे, फिर भी वानर उन्हें नहीं छोड़ते। तब दूतों ने पुकार कर कहा, जो हमारा नाक कान काटेगा उसे कौशलाधीश श्री राम जी की सौगंध। सुनी लक्ष्मण सब निकट बुलाए, दया लागी हंसी तुरंत छुड़ाई। यह सुनकर लक्ष्मण जी ने सबको निकट बुलाया, उन्हें बड़ी दया लगी। इससे हंसकर उन्होंने राक्षसों को तुरंत छोड़ दिया और रावण के हाथ में यह चिट्ठी देना, हे कुल घातक, लक्ष्मण जी के शब्द सदैव से बाचो, फिर उस मूर्ख से जुबानी यह मेरा उदार कृपा से भरा हुआ संदेश कहना कि सीता जी को देकर उनसे मिलो, नहीं तो तुम्हारा काल आ गया समझो। लक्ष्मण जी के चरणों में मस्तक नवाकर श्री राम जी के गुणों की कथा वर्णन करते हुए दूत तुरंत ही वहां से चल दिए और श्री राम जी का यश कहते हुए वे लंका में आए और उन्होंने रावण के चरणों में सिर नवाए। दशमुख रावण ने हंसकर बात पूछी, अरे शुक, अपनी कुशल क्यों नहीं कहता? फिर उस विभीषण का वच-, समाचार सुना, मृत्यु जिसके अत्यंत निकट आ गई है। मूर्ख ने राज्य करते हुए लंका को त्याग दिया। अभागा अब जोंक का कीड़ा बनेगा। जोंक के साथ घुन भी पिसता है, वैसे ही नर वानरों के साथ वह भी मारा जाएगा। फिर भालू और वानरों की सेना का हाल कह, जो कठिन काल की प्रेरणा से यहाँ चली गई है और जिनके जीवन का रक्षक कोमल चित्त वाला बेचारा समुद्र बन गया है। अर्थात उनके और राक्षसों के बीच में यदि समुद्र न होता तो अब तक राक्षस उन्हें मारकर खा गए होते। फिर उन तपस्वियों की बात बता जिनके हृदय में मेरा बड़ा डर है कि भाई भेंट की फिरी गए, श्रवण सुजस सुनी मोर। कहसी नरिपुदल तेज बल बहुत चकित चित चोर, सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। उनसे तेरी भेंट हुई या वे कानों से मेरा सुयश सुनकर लौट गए? शत्रु सेना का तेज और बल बताता क्यों नहीं? तेरा चित्त बहुत ही चकित सा हो रहा है। दूत ने कहा, हे नाथ, आपने जैसे कृपा करके पूछा है वैसे ही क्रोध छोड़कर मेरा कहना मानिए। जब आपका छोटा भाई श्री राम जी से जाकर मिला तब उसके पहुंचते ही श्री राम जी ने उसका राज तिलक कर दिया। हम रावण के दूत हैं, यह कानों से सुनकर वानरों ने हमें बांधकर बहुत कष्ट दिए, यहाँ तक कि वे हमारे नाक कान काटने लगे। श्री राम जी की शपथ दिलाने पर कहीं उन्होंने हमको छोड़ा। हे नाथ, आपने श्री राम जी की सेना पूछी, सो वह तो सौ करोड़ मुखों से भी वर्णन नहीं की जा सकती। अनेक रंगों के भालू वानरों की सेना है जो भयंकर मुख वाले, विशाल शरीर वाले और भयानक हैं। जिसने नगर को जलाया और आपके पुत्र अक्षय कुमार को मारा, उसका बल तो सब वानरों में थोड़ा है। असंख्य नामों वाले बड़े ही कठोर और भयंकर योद्धा हैं। उनमें असंख्य हाथियों का बल है, बड़े ही विशाल हैं। द्विविद मयंद नील नल अंगद गद विकटास्य दधिमुख केसरी निषठ शठ और जामवान, ये सभी बल की राशि हैं। ये सब वानर बल में सुग्रीव के समान हैं और इनके जैसे एक दो नहीं करोड़ों हैं। उन बहुत सो को गिन ही कौन सकता है। श्री राम जी की कृपा से उनमें अतुलनीय बल है। वे तीनों लोगों को तृण के समान तुच्छ समझते हैं। असमय सुना श्रवण दसकंदर पदम अठारह जूथप बंदर नाथ कटक मह सो कपि नहीं जो न तुम्हें जीते रन मही। हे दशग्रीव, मैंने कानों से ऐसा सुना है कि अठारह पद्म तो अकेले वानरों के सेनापति हैं।
अतः हे नाथ, उस सेना में ऐसा कोई वानर नहीं है जो आपको रण में ना जीत सके। सब के सब अत्यंत क्रोध से हाथ मीजते हैं, पर श्री रघुनाथ जी उन्हें आज्ञा नहीं देते। हम मछलियों और सांपों सहित समुद्र को सोख लेंगे, नहीं तो बड़े बड़े पर्वतों से उसे भरकर पूरा पाट देंगे और रावण को मसलकर धूल में मिला देंगे। सब वानर ऐसे ही ऐसे वचन कह रहे हैं। सब सहज ही निडर हैं, इस प्रकार गरजते और डपटते हैं, माने लंका को निकल ही जाना चाहते हैं। सब वानर भालू सहज ही शूरवीर हैं, फिर उनके सिर पर प्रभु श्री राम जी हैं। हे रावण, वे संग्राम में करोड़ों काल को जीत सकते हैं। श्री रामचंद्र जी के तेज बल और बुद्धि की अधिकता को लाखों शेष भी नहीं गा सकते। वे एक ही बाण से सैकड़ों समुद्र को सोख सकते हैं, परंतु नीति निपुण श्री रामचंद्र जी ने नीति की रक्षा के लिए आपके भाई से उपाय पूछा। उनके वचन सुनकर वे समुद्र से राह मांग रहे हैं। उनके मन में कृपा भरी है, इसलिए उसे सोखते नहीं हैं। दूत के वचन सुनते ही रावण खूब हंसा और बोला, जब ऐसी बुद्धि है तभी तो वानरों को सहायक बनाया है। स्वाभाविक ही डरपोक विभीषण के वचन को प्रमाण करके उन्होंने समुद्र से मचलना ठाना है। अरे मूर्ख, झूठी बड़ाई क्यों करता है? बस मैंने शत्रु के बल और बुद्धि की था पाली है। जिसके विभीषण जैसे डरपोक मंत्री हों, उसे जगत में विजय और विभूति कहाँ। दुष्ट रावण के ऐसे वचन को सुनकर दूत का क्रोध बढ़ गया। उसने मौका समझकर पत्रिका निकाली और कहा, श्री राम जी के छोटे भाई लक्ष्मण ने यह पत्रिका दी है, हे नाथ, इसे बचवा कर छाती ठंडी कीजिए। रावण ने हंसकर उसे बाएं हाथ से लिया और मंत्री को बुलाकर वह मूर्ख उसे बांचने लगा। पत्रिका में लिखा था, अरे मूर्ख, केवल बातों से ही मन को रिझाकर अपने कुल को नष्ट भ्रष्ट ना कर। श्री राम जी से विरोध करके तू विष्णु, ब्रह्मा और महेश की शरण जाने पर भी नहीं बचेगा। या तो अभिमान छोड़कर अपने छोटे भाई विभीषण की भांति प्रभु के चरण कमलों का भ्रमर बन जा, अथवा अरे दुष्ट, श्री राम जी के बाण रूपी अग्नि में परिवार सहित पतंगा हो जा। पत्रिका सुनते ही रावण मन में भयभीत हो गया, परंतु मुख से मुस्कुराता हुआ सबको सुनाकर कहने लगा, जैसे कोई पृथ्वी पर पड़ा हुआ हाथ से आकाश को पकड़ने की चेष्टा करता हो, वैसे ही यह छोटा तपस्वी वाग विलास करता है, डींगे हाँकता है। और शुक ने कहा, हे नाथ, अभिमानी स्वभाव को छोड़कर सब बातों को सत्य समझिए, क्रोध छोड़कर मेरा वचन सुनिए। हे नाथ, श्री राम जी से बैर त्याग दीजिए। यद्यपि श्री रघुवीर समस्त लोगों के स्वामी हैं, पर उनका स्वभाव अत्यंत ही कोमल है। मिलते ही प्रभु आप पर कृपा करेंगे, आपका एक भी अपराध वे हृदय में नहीं रखेंगे।
जानकी जी श्री रघुनाथ जी को दे दीजिए। हे प्रभु, इतना कहना मेरा कीजिए। और जब उस दूत ने जानकी जी को देने के लिए कहा, तब दुष्ट रावण ने उसको लात मारी। वह भी विभीषण की भांति चरणों में सिर नवाकर वहां चला जहां कृपा सागर श्री रघुनाथ जी थे, और प्रणाम करके उसने अपनी कथा सुनाई। श्री राम जी की कृपा से अपनी गति को पाया। शिव जी कहते हैं, हे भवानी, वह ज्ञानी मुनि था, अगस्त्य ऋषि के शाप से राक्षस हो गया था और बार बार श्री राम जी के चरणों की वंदना करके वह मुनि अपने आश्रम को चला गया। इधर तीन दिन बीत गए, किंतु जड़ समुद्र विनय नहीं मानता। तब श्री राम जी क्रोध सहित बोले, बिना भय के प्रीति नहीं होती। हे लक्ष्मण, धनुष बाण लाओ, मैं अग्नि बाण से समुद्र को सोख डालूं। मूर्ख से विनय, कुटिल के साथ प्रीति, स्वाभाविक ही कंजूस से सुंदर नीति, सठ सन विनय कुटिल सन प्रीति, सहज कृपन सन सुंदर नीति, ममता रत सन ज्ञान कहानी, अति लोभी सन बिरति बखानी। ममता में फंसे हुए मनुष्य से ज्ञान की कथा, अत्यंत लोभी से वैराग्य का वर्णन, क्रोधी से शांति की बात और कामी से भगवान की कथा, इनको वैसा ही फल होता है जैसे ऊसर में बीज बोने से होता है। ऐसा कहकर श्री रघुनाथ जी ने धनुष चढ़ाया। यह मत लक्ष्मण जी के मन को बहुत अच्छा लगा और प्रभु ने भयानक अग्नि बाण संधान किया, जिससे समुद्र के हृदय अंदर अग्नि की ज्वाला उठी, मगर सांप तथा मछलियों के समूह व्याकुल हो गए। तब समुद्र ने जीवों को जलते जाना। तब सोने के थाल में अनेक मणियों को भरकर अभिमान छोड़कर वह ब्राह्मण के रूप में आया। काकभुशुंडी कहते हैं, हे गरुड़ जी सुनिए, चाहे कोई करोड़ों उपाय करके सींचे पर केला तो काटने पर ही फलता है, नीच विनय से नहीं मानता, वह डांटने पर ही झुकता है। और समुद्र ने भयभीत होकर प्रभु के चरण पकड़कर कहा, हे नाथ, मेरे सब अवगुण क्षमा कीजिए। हे नाथ, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, इन सब की करनी स्वभाव से ही जड़ है। आपकी प्रेरणा से माया ने इन्हें सृष्टि के लिए उत्पन्न किया है। सब ग्रंथों ने यही गाया है, जिसके लिए स्वामी की जैसी आज्ञा है वह उसी प्रकार से रहने में सुख पाता है। प्रभु ने अच्छा किया जो मुझे दंड दिया, किंतु मर्यादा भी आपकी ही बनाई हुई है। ढोल गंवार शूद्र पशु नारी, सकल ताड़ना के अधिकारी। ढोल गंवार शूद्र पशु और स्त्री, ये सब शिक्षा के अधिकारी हैं और प्रभु के प्रताप से मैं सूख जाऊंगा, सेना आर पार उतर जाएगी, इसमें मेरी बड़ाई नहीं है, तथापि प्रभु की आज्ञा अपेल है, ऐसा वेद गाते हैं। अब आपकी जो अच्छा लगे तुरंत वही करूं। और समुद्र के अत्यंत विनीत वचन सुनकर कृपाल श्री राम जी ने मुस्कुरा कर कहा, हे तात, जिस प्रकार वानरों की सेना पार उतर जाए वह उपाय बताओ। तब समुद्र ने कहा, हे नाथ, नील और नल दो वानर भाई हैं, उन्होंने लड़कपन में ऋषि से आशीर्वाद पाया था। उनके स्पर्श कर लेने से भारी से भारी पहाड़ भी आपके प्रताप से समुद्र पर तैर जाएंगे। नाथ नील नल कपिदो भाई, लरी कई ऋषि आशीष पाई, तिनके परस किए गिरि भारे, तरहि तरी हरही जलधि प्रताप तुम्हारे। मैं भी प्रभु की प्रभुता को हृदय में धारण कर अपने बल के अनुसार सहायता करूंगा। हे नाथ, इस प्रकार समुद्र को बांधिए जिससे तीनों लोकों में आपका सुंदर यश गाया जाए और इस बाण से मेरे उत्तर तट पर रहने वाले पाप के राशि दुष्ट मनुष्यों का वध कीजिए। कृपालु और रणधीर श्री राम जी ने समुद्र के मन की पीड़ा को सुनकर उसे तुरंत हर लिया और श्री राम जी का भारी बल और पौरुष देखकर समुद्र हर्षित होकर सुखी हो गया। उसने उन दुष्टों का सारा चरित्र प्रभु को कह सुनाया, फिर चरणों की वंदना की और समुद्र में चला गया। निज भवन गवन दिस कंदर सिंधु श्री रघुपति यमत भायऊं, यह चरित कली मलहर जथामति दास तुलसी गायऊं। सुख भवन संशय समन दवन विषाद रघुपति गुण मना, तजी सकल आस भरोस गावे सुनहि संठत सठ मना। समुद्र अपने घर चला गया और श्री रघुनाथ जी को यह मत अच्छा लगा। यह चरित्र कलयुग के पापों को हरने वाला है। इसे तुलसीदास जी ने अपने बुद्धि के अनुसार गाया है। श्री रघुनाथ जी के गुण समूह सुख के धाम, संदेह का नाश करने वाले, विषाद का दमन करने वाले हैं। अरे मूर्ख मन, तू संसार का सब आशा भरोसा त्याग कर निरंतर इसे गा और सुन। सकल सुमंगलदायक रघुनायक गुणगान, सादर सुनते तरही भव सिंधु बिना जल जान। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। श्री रघुनाथ जी का गुणगान संपूर्ण सुंदर मंगलों को देने वाला है और जो भी मनुष्य इसे आदर सहित सुनता है वह बिना किसी जहाज के ही भव सागर को तर जाता है। बोलिए श्री राम जी की जय, सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय।